स्री बागवत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती बागवत भगवान की है आरती बापियों को पाप से है आरती बापियों को पाप से है तारती बापियों को पाप से है तारती बापियों को पाप से है तारती बागवत भगवान की है आरती बापियों को पाप से है तारती ये अमर ग्रंथ ये मुप्ति पंथ ये पंचम वेद निराला नवी जोती जगाने वाला ये अमर ग्रंथ ये मुप्ति पंथ ये पंचम वेद निराला नवी जोती जगाने वाला ये अमर ग्रंथ ये मुप्ति पंथ ये पंचम वेद निराला नव जोती जगाने वाला ये अमर ग्रंथ ये मुप्ति पंथ ये पंचम वेद निराला नवी जोती जगाने वाला हर नाम यही हर गान यही हर जान यही हर घान यही जग के मंगल की आरती पापियों को पाप से है पारती स्री बादवत बगवान की है आरती पापियों को पाप से है पारती पापियों को पाप से है पारती पापियों को पाप से है पारती पादवत मगवान की है आरती पापियों को पाप से है पारती पाप पापों को मिटाने वाला हरी दर्स कराने वाला ये दुख करणी ये दुख हरणी पापियों को पाप से है पारती पापियों को पाप से है पारती ये मदुर बोल जग पंति खोल सनमार्ग बताने वाला पिगडी को बनाने वाला ये मदुर बोल जग पंति खोल सनमार्ग बताने वाला पिगडी को बनाने वाला ये मदुर बोल जग पंति खोल सनमार्ग बताने वाला पिगडी को बनाने वाला पाप से है तारती आरती की देहनु माहानी ललागी तुद दलन न गुना दिकलागी शाके बलते गिरवल कापे रोबे दोस जाके निकट ना जापे अंजनी पूत्र महा बलदाई संतन के प्रभु सदा सहाई तेली राल कुना पे पठाए लंका जारी सिया सुद दिलाई लंका जारी असुर संकारे शिया राम जी के जार समारे लक्षमन मुर्जित पड़े तकारे आन सजीवन दान उपारे बैठ बाताल तोर जमकारे आईरान की भुजा उखारे पाए भुजा असुर दत मारे जाईन भुजा संत जनतारे पुर्णर मुनिजन आरती उतारे जैड़े अनुमान उचारे कंचन कान कभूल लोचाई आरती करग अंजना हमाई जोहन मादी की आरती गावे पस्वेटिंध परम पदुपावे लंका विदवर्ण से किये रखू राई तुल सिदा से स्वामी की दर्दी दाई आरती की देहन मान नहला की तुष्पे तनन रखूना के कला की इंहर तुल chodzi स्वाद तुष्पे चब्सक्र तुट थेंजन ऊपय आड सब्सक्राओं प्रूद थे किर्ण से सवा तुट सैक्सम्द्रं постоял, के हुझति दाउड हों रहत हुझतर प्रभव एधृ नार्माय जंद वा है निप्रमाय ब्री यानिक प्रारत्विक्णा स्वीन सब्सक्राइब आए इस बुद्टेफ को नीठ सोगाइब कर दो निबाए, तरन सक्राइब गिड़िप्रृद्ग है, हरी ओम नावी बड़िवाए, वाश्व्देभाय अही आप प्रूदधृ देह महिवा विश्णों सब्सक्राइब हरी ओ नदब दो अधि और यार्श का प्रशिद्गा ना शुगंति पुष्भाणी अधाय का लुष्भाणी पुष्भाणी को अपने अपने हाथों में लेते हुए परिकर्म में मार्ट से गुद्रेंगे और हरिनाम संकीरतर के साथ परिकर्मा करते हुए वार्ट में मंत्रों स्मा जलीं को यहां थाकुर्जी माराज के चर्ण में सब्दृत करनी है और आरति रख देनी है गमेवे सर्वं ममदेव देवं सरवी भवंत तुकिना, सरवी संतु निरामाया सरवी भज्यानि पस्चन्दू, माकाते दुख भागवे माकाते दुख भागवे गोबिंद में रू है, गोपाल में रू है गोबिंद में रू है, गोपाल में रू है मोबिंद में रू है, गोपाल में रू है वो सिबा के तीहारी नंदलाल में रू है स्रीमा के पिहारी नंदलाल में रो है गो गिंद में रो है गो पाल में रो है स्रीमा के पिहारी नंदलाल में रो है गो पिंद में रो है गो पाल में रो है को गिंद में रो है गो पाल में रो है को गिंद में रो है गो पाल में रो है को गिंद में रो है गो पाल में रो है स्रीमा के पिहारी नंदलाल में रो है स्रीमा के पिहारी नंदलाल में रो है बिंदे में लो है, वो बाल में लो है बाल में लो है, वो बाल में लो है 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 A आर अ में लो है बाल में लो में लो है गुरुहु साक्षात परम ब्रह्माप तश्मै स्री गुरु वेड्नमहौ। अखन्ड मंडलाकारं व्याप्तमये निचराचरं। थत्पदम् दर्सितम् ये नाव। थश्मै स्री गुरु वेड्नमहौ। अलेश्यत गुरुदेव भगवान की। गजाननम् भूत गणा दिसेवितं। कपेत्थ जंबु फलचारु भग्षणं। गुमाशुतम् शूक विनाश कारकं। नमामी विखने स्वर्पाद पंकजं। बुलिग जानन्द भगवान की। वन्दे देवमापतिम् शुर्गुरुं। वन्दे जगात कारणं। वन्दे पन्नग भूषणं अम्रगधरं। वन्दे पशू नाम्पति। वन्दे शूर्य ससांक वहनिनयनं। वन्दे मुकंद प्रियं। वन्दे भक्त जनास्रयं च वर्दं। वन्दे शिवं संकरं। बुलिशंकर भगवान की। कस्तूरी तिलकं ललाट पठले। वक्षस्थले कोष्थुभं। नाशा ग्रेवर मोक्तिकं करतले। वेणू करे कंगण। शर्वांगे हरिचंदनम सुललितं। कंठे च मुक्ता वली। गोपस्त्री परिवेश्थितो विजयते। गोपाल चूडामनी। बुलिवाल मुकंद भगवान गी। वन्से विभुशित कराः नव नीरदाभाः। पीतांबरादरुण विंब फलाधरूस्थात। पुरणिंदु शुन्दर्मुखादर्विंद्र। नेत्रात। कृष्णात्परमकिमपितात्वाः। जाने। गंगातरंगरमनियजटा कलाभं। गौरी निरंत्र विभुशित्वामुखादं। नहरायनप्रियमनंगमदापहारं। वाराणशिंपृपतिं। भजवेष्वनाथं। उलिकासी विश्वनाध भगवाद की। नारायनमनमस्कृत्यम् नरंचलिवनरुतमं। देविम् सरश्वतिम् व्याशं। ततो जय मुदीर। अपने अपने घरन की शब काहू को पीर। तुभे पीर शब घरन की। मेरी धन्य धन्य रभुवीर। जय जय स्त्रीराधार्मन। जय जय नवल की सोर। जय गोपी चित चोर प्रभु। मेरी जय जय माखन चोर। बोली माखन चोर भगवाद की। शबी देवी देवताओं को हदे से प्रणाम करते हुई। नगर बस्ती के सभी क्षेत्रिय देवताओं को चरण वंदन करते हुई। विद्वजन महन भावों पितातु लिब्रत जनों मंगल मई मूर्थीम माताएं और वहनों वर्तमान समय के क्रणधार युवशातियों और संगीत की मधूर मई सरीत बहाने वाले संगीत के मधूर कलाकारों आप सभी को भी व्यास्पीट से प्रणाम करते हुई। और भगवान की मंगल मई रस्मई पुनेत पावन कथा आपके समक्ष सुनाऊं अज्यांतावश भूलवश मानवतावश तुरुटियां हो जाती है गलतियां हो जाती है व्यास्पीट से कोई गलती हो एक अज्यानी ब्रामन बालक समझकर के मेरी गलतियों को माप करना और भगवान की कथा में पूरा-पूरा ध्यान भखना आए भगवान की पावन चरित्र में प्रभेश करनेश्य पूर्व अपनी मति को अपनी बुद्धी को अपनी तन को अपनी मन को पवित्रकण्यकित लेक्वान की साथ में सेवं यह स्थि राथे राथे गोविंद गोहों बिंद राध्य श्री राधे राधे गोहों बिंद गोहों बिंद राधे बोलेगा सभी ताली बजाते हुए स्री राधे राधे गोविंद गोविंद राधे गोविंद राधे गोविंद राधे गोविंद राधे गोविंद राधे गोविंद राधे गोविंद राधे, गोपाले राधे गोविंद राधे, गोविंद राधे, गोपाले राधे गोविंद राधे, गोविंद राधे, गोविंद राधे आधे राधे गोविंद राधे गोविंद राधे गोविंद राधे गोविंद राधे गोविंद राधे को बिन्द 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 राधे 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 वोगी दे राधे पुले गोविन्द भगवान की आसुतोष भगवान की जै जै स्री राधे जै जै स्री राधे जै जै स्री राधे स्या पूर्व कथा के प्रशंग में आप शभी भगवान की अरसीली कथाओं का अंद ले रहे हैं पावन नैमी शारण क्षेत्र में भगवान की पावन कथा चल रही है शान का दिकठ्यासी अज्यारेसी कथा के श्रोता है और वक्ता है सूच जी माराज कल की कथा के प्रसंग में भगव्दी ज्यान वेरागय का पावन चरीतर स्रुबन कराया आत्मत इव्रामन का चरीतर उस आत्मत इव्रामन के यहां को पुत्र का जनम हो प्रेमियों कहते हैं कि सोभागी से पुत्र का जनम होता है लेकिन नहीं पुत्र तो 99% लोगों को मिलता है क्या सभी सोभागी साली है पुत्र हो या पुत्री पुत्र केवल भागे से मिलता है सो भागे से तो पुत्र नहीं सुपुत्र मिलता है और वेसे ही पुत्री एक पुत्री और एक कुपुत्र एक कुपुत्र एक शपुत्र शुपुत्र जो कुल का नाम परिवार का नाम अपने गाउं का नाम क्षित्र का नाम रोशन करे वो शुपुत्र है जो अपने परिवार को डुबो दे अपने कुल को डुबो दे परिवार के पिता का नाम डुबो दे वो कुपुत्र होता है कि दुन्दकारी शुपुत्र नहीं कुपुत्र हुआ लेकिन कुल में एक ऐसा ग्यानी हो गया इसने स्रीमद भागवत के माध्यम से पूरे कुल को तार दिया वो गोकुर्ण जी महाराज एक ही परिवार है एक कुपुत्र हुआ तो एक शुपुत्र हुआ ऐसे ही बेटियां भी होती है कई बेटियां आजकल की घटनाओं को देख रहे हैं न्यूज पेपर्स में भी यूटूब पर भी तो फेस्बुक पर भी कई घटना ऐसी आती है कहीं पर बेटियां ही कुल को डुगोरित कहीं बेटा और कई कई जगें ऐसे सोभागे साली है वो माता पिता जिनके यहाँ अच्छी बेटियां का जर्म है और बेटियां अच्छा पढलिक करके अपना अच्छर जल्ट दे करके अपने पिता का नाम रोशं करती है जब समाचार मिलता है पिता को बेटि का फला पोस्ट पर पद पर है जो चैन हो गया है तो उस बाप का हड़ें गर्व से सीना चोड़ा हो जाते हैं वो है बीटी तो ब्रेमियो तुन्दकारी का चरितर आप सभी ने सुना कथा मनुष्य मात्र को प्रिर्णा देती है कथा केवल मनुरंजन का शाधन नहीं है कथा मनुष्य मात्र को जीने की एक कला सिखाती है यदि अमल करे तो बुझर को भी युवाओं को भी बच्चों को भी बेटियों को भी बेटों को भी सब को सिक्षा देती है हमें किस प्रकार से रहना चाहिए किस मर्यादा में रहना चाहिए बेटी को कैसा रहना चाहिए बे देती है दिवश, सोची वाराज कहते है रिशियों, नई मी से, नई मी से निमी सिक्षेत्रे, रिसे ये सोने खादयो, सत्रम स्वर्गा ये लोकायो, सहे श्रे शम माशत्ह, शोची माराज से एक प्रशन कर दिया है, पहले इसकंद प्रारंभ है आज, प्रतम इसकंद के कताब हो रही हैं, कल्यूग में जीवों के कल्यान का मारण क्या है, आप हमें ये आउगत कराएं, तो सौनक जी ने प्रस्ण कर दिया, आगला प्रस्ण क्या कहा, ब्रूही योगेश्वरें क्रिश्ने ब्रह्मने धर्म वर्मनी श्वाकाश्ठाम अधुनोप्रिती धर्मे कैशर्णम गतः, आप सभी को अवगत हैं, यूग चार है, कौन-कौन से, सत्य यूग, त्रिथा, द्वापर, कल्यूग, सबसे चतुर्थ नंबर जो चल रहा है वो कल्यूग है, अभी तो पांच जार और कुछ वर्ष ब्यतीत हुई हैं कल्यूग की, कल्यूग की आयूग है, चार लाख बत्तिस हजा, अभी कई मानवाव कहते हैं, महराज, घोर कल्यूग आ गया, अभी घोर नहीं, अभी तो कुछ नहीं है, केवल 4,32,000 में से केवल मात्र 5,000 वर्स और कुछ पाज़ार से उपर वर्स ब्यती तो है है इससे दुगनी आयू है दुआपर की यानि 4,32,000 में प्लस 4,32 कर दो 8,68 ये हैं दुआपर इसमें फिर 4,32,000 जोडेंगे 12,90,000 ये हैं प्रेता और उसमें भी फिर 4,00,000 जोड़ देंगे वो है सत्यूग तो प्रेमियों ये कल्यूग चल रहा है तो कल्यूग से पूर्व का समय था दुआपर उस दुआपर यूग में सावरे बिहारी सधराधाम को जब छोड़ करके गई तो सूच जी माराज से सौन का दिक्रिशों ने बड़ा अच्छा प्रस्न कर दिया है और वो प्रस्न ऐसा कर दिया जो सब के कल्यान का रास्ता है कि प्रभू, हे गुर्देव भगवान के इस धराधाम से जाने के बाद कल्यों की धर्म किसकी सरण में रहा वो आप हमें बुगत कराएं शादव ने आपने अच्छा प्रस्न किया है शंपुन, विष्व कल्यान के लिए आपका प्रश्न हर यही प्रस्न भगवान की कता कितनी कता से जोड़ता है तो हेरे, प्रिशियों आपका बड़ा अच्छा संसे है लेकिन प्रेमियो भगवान की कथा के प्रती संसे हो और वो संसे किसी गुरुजन के पास में किसी विद्वान के पास में अपना संसे दूर करें हम तो अच्छा है, कभी भी किसी विद्वान की या किसी गुरू की परिक्षा लेने के लिए नहीं, जो नहीं जानते हैं, वो यह हमेशा पूछना चाहिए, लेकिन लोगों की आदत बड़ी गंदी है, कई लोग क्या करते हैं, वो यह प्रसन पूछते हैं, जो खुद जानते है कि देखें, महराजी भी जानते एक नहीं जानते हैं इसको, ऐसे पूछने के लिए कई जगे, यहां तो सब विद्वान है, मैं अन्य जगों की बात कर रहा है, यहां की नहीं कर रहा है, लेकिन कई जगे देखा जाता है, कई लोग अट पटे प्रसन लेकर के आ जाते हैं, सिर्फ पूछें देखें, लेकिन कभी भी किसी भी विद्वान का परिक्षण नहीं करना चाहिए, संसे हो, आपस में जरूर विचार विमर्ज करनी चाहिए, कि संसे हो, आज यह मुझे कर रहा है, संसे शमन दमन दुखो, सुख निधान हरी एक, शाधु क्रिपा बिन मिल ही नहीं, करिय उपाय अनेक, संसे किसे दूर हो? कि गुरू बिन भवनिधी तरही न कोई जो विरांची संकर सम होई जो विरांची संकर सम होई अपना संसे किन से कहें? गुरू के पास में जीवन में ब्रेमियों सद्गुरू का होना बहुत जरूरी है अब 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 प्रेमियों संकादिक रिसी नारज जी को कथा सुना रहे हैं और सुच जी महराज सौनकादिक अप्ठ्यासी जार रिशियों को सुना रहे हैं अब प्रेमियों सुच जी महराज के रहे हैं निविदन किये हाँ प्रभु एक प्राथना है ससम्राटिक श्यवा प्रायो प्रविष्टु गंगायाम अनाध्रित्या भगवान कृष्ण की कथा का उद्गम हो रहा है यह कथा संकादिक रिशी नारज जी को सुना रहे हैं और सुच जी महराज सौनकादिक अप्ठ्यासी अज्जार रिशियों को कथा सुना रहे हैं उसी प्रसंग में उन्होंने कथा करम में स्रिष्टी का करम का वर्णन प्रारण करिया स्रिष्टी वर्णन में और उन्हों निविदन किया कि वेद्व्यासी महराज एक बार जब अपने ध्यान में बेठी हुए हैं भगवान का इस्मन चल रहा है उसी समय पर नारजी महराज का आगमन हुआ है नारजी का जब आगमन हुआ नारजी से निविदन किया है हेरी शीवर मैंने बहुत सारे ग्रंथों की रचना करी वेदों की रचना कर दी महाभारत की रचना कर दी लेकिन अभी मुझे ऐसा लगता है कि मेरा कोई काम अधूरा है मेरे मन को शांती नहीं है नारजी निका मराज सच कहा है आपने आपने वेदों की रचना कर दी महाभाश्य की रचना कर दी एक बात कहूं इस्त्री शुद्रो एद्विजा बंधो नाम त्री ने श्रुति गोच रहा करम स्त्रे यसी मूधा नाम स्त्रिकिय एवभवेदिह प्रेमियों वेद पढ़ने का अधिकार केवल मात्र ब्रह्मन को है लेकिन समय की बड़ी विडम बना है अन्य लोग भी वेद का उच्चारण कर रहे हैं और कई जगे तो देखा जाता है माता वहिन भी धाकार हो रही है लेकिन सास्त्र जिसको अनुमत ही नहीं देता है जिस सास्त्र को वो पढ़ रही है वही सास्त्र उनको रोक रहा है यह भागवत के पहले इस कंध में अध्याय में 24 नंबर प्रसलों के हैं उस पर लिखा हुआ इस इस्त्री सुद्र एद्वी जात की नामत्रईर ने इस्त्रुती गोच रहा है सबसे पहले ही रुकावट इस्त्री के लिए क्यों माताओं को कथा क्यों नहीं करनी चाहिए गण्याओं को कथा क्यों नहीं करनी चाहिए आगे कथा प्रसल में तो आप सुनेंगे ही क्योंकि ब्रेमियों विद्वानों ने अог reduce का और कि इस गरंथ पर विवेचन किया है इस गरंथ पर सर्च किया है रिसर्च किया है जाचा है पर्खा है तब लिखा है क्योंकि मुझे जो एक फ्रॉज वालताइ। एकि रमीद नहीं के तुछा नहीं को सिट विए के लिए आपर न करना देंक दो नहीं आता को साकित है कि अे प्रव कि लिए बेलर कि दोगे हुआ आवसक जुण जका अरेकरा को से को जाता है अरेकंस को अरेकंसobe ऐा आवस्ति हाया कि टूड़ों से सहा हाूस तो पेमियों माताज बहने पहली बात तो इंद्र को जो ब्रह्म हत्या लगी उस ब्रह्म हत्या को इंद्र ने चार जगे बाठा ब्रह्म हत्या क्यों लगी ये कता प्रसंग में सुनेंगे हों उस ब्रह्म हत्या को चार जगे बाठा प्रत्वी को बाठा जल को बाठा पेड को और चौथा है माता वहिना पेड में जो गौंद आता है वो ब्रह्म हत्या का दोश हो जल में जो फैन आता है ज्ञाग जिसे बोलते हैं वो भी ब्रह्म हत् प्रत्वी जो भूमी बंजर रह जाती है कुछ भी पैदा नहीं होता है ये भी ब्रह्मत्या का दूस है और माता वहिन जो चार दिन भोजन बनाने के काविल नहीं रहती है दिन दिन चार दिन प्स दिन वो भी ब्रह्मत्या का ही दूस है इसलिए जो भी कॉई कताकार मातावईन होती है क्योंकि समय निश्चित नहीं होता है इसलिए यदि वो ऐसा करती है Такो हो अपना पाप चुपा रही हो इसलिए भी मातावन को पिर दूसरी करवाकर प्रेमियों वेद के जो स्लोक होते हां वेद की द्वनी गर्भा नाभी से होती है वेद के जो स्लोक होते हैं वेदों को जब पढ़ते हैं तो उनको ताकत जो लगानी पढ़ती है वो नाभी से उठानी पढ़ती है इसलिए जो भी मातावेन वेद की स्लोकों को बोलेंगी उससे क्या है कि विपरित प्रभाव होता है गर्भा से पर क्योंकि नाभी के पास उनका गर्भा से होता है और वो माता बेन फिर माँ बनने लायक नहीं रहती है इसलिए भी माता बेनों को व्यास्पीट पर नहीं बैठना चाहिए और फिर आप कथाएं सुनते हैं कहीं पर भी ऐसा प्रसंग अब तक किसी भी ग् अंगवान भूलेनात को या जान की जिनक निराम जी को कथा सुना दिए हैं जहां पर भी और व्यास्पीट पुलिंग है पुरुष के लिए हैं संत चाहे कुई कर भागवत कथा राम कथा अर्यों के व्यास्पीट का अदिकारी है प्रेमियो वे द्व्यास्जी से निवेदन किया नारजी Channel माराज अभ आप ऐसकरो मजब्स्ता की रचना कि ना प्रचार प्रशार हो और लगों को क्या जीवन प्रसस्त बने तो कोई सुयों की मिले इस पात्र जिसको ये भागवत दूं तो आगे सुपात्र कौन आएंगे तो प्रेमिया उनिक शुपुत्र महाराज सुगदेव जी महाराज का जिनम होता है और सुगदेव जी को ये प्रदान करी और वो सुगदेव जी महाराज ने निर्मल कथा का ये शोगान आगी परिक्षित को किया है नारज जी महाराज कहते हैं गुरुदेव मैं भी आपको मेरे पूर्व जनम का चरित्र आपको स्रवन कराऊं मैं पहले कौन था तो प्रेमियों नारज जी भी अपन पूर्व जनम की कथा को सुना रहे हैं एहम पुरा भावित कसीद गंधर्वे उपवर्षण नामना तीटी महा कल्पे गंधर्वाना सुशंबत हो तीन जनमों की कथा सुनाएंगे नारज जी पूर्व कलप में मैं एक गंधर्व था और मेरा बड़ा सम्मान था सुन्दर शुकुमार था एक बार देवताओं का एक ज्यान सत्र हुआ उस ज्यान सत्र में मुझे भी आमंत्रित किया मैं गाने करने में प्रवीन था और प्रभू की लीला गान करने के लिए मुझे बुलाया गया मैं अप्सराओं के साथ गंधर्व था उनके साथ जब वहां पर पहुँचा गीतों का गान करने के लिए जब मैं गया तो मैंने लौकिक गीतों का गान कर दिया जो मुझे भगवान की कई लोग होते हैं यह नहीं देखते हैं कि यहां पर वास्ता में कैसे भजन बोलने चाहिए कैसे गान करना चाहिए और ए मरियादित मरियादित जगे पर ए मरियादित कारिकरम को करना और पेमियों मैं जूमता रहा उसमें बड़े प्रजापती भी थे और उसे समय पर उनको क्रोध आया और मुझे स्थ्राप दे दिया तुमने संतों की अवेलना की है तुमारा सारा सौंदर्य खत्म हो जाए और तुम सिक्र से सिक्रि सुद्रयोनी में पहुच जाओ और हे गुर्वर हे रिसीवर मैं सुद्रयोनी को प्राप्त हुआ कहाँ एक दासी के यहांपर मेरा जनम हुआ दासी के याँ पर जन्म पुरातीत भवे मुने दाश्याशु कश्चन वेद वादिनाम निरूपितो बलको योगिन शुष्रूशन प्राविशिष्टताम अप्रेमियो नारजी करें माराज में एक दासी का पुत्र हुआ मेरी मा एक ब्रामन के यहां मंदिर की जाड़वार का काम करती थी मुझे भी मेरी मा ने उनकी सेवा में लगा दिया मैं भी उनकी पूजा के लिए पत्र पुष्प लेकर के आता और उन ब्रामनों के सेवा में रहता कुछ समय चलता रहा एक बार चत्र मासा का समय आया कुछ नगर में हैं जो ब्रामनों का आगावन हुआ और वो जब चत्र मासा कर रहे थे उस चत्र मासा के उन ब्रामनों की सेवा में मेरी मा ने मुझे लगा दिया मैं उन ब्राह्मनों के लिए पत्र पुष्प लेकर के आता और उनके साथ मेरा सत्सन होता जो भी वो चर्चा करते सत्सन करते उसमें मैं सुनता रहता समय चलता रहा और जो मुझे प्रसादी मिलती उनकी जुटन वगरा जो भी प्राप्त होती मैं उसी को प्राप्त कर लेता इस प्रकार से मेरा समय चलता रहा वो साधू लोग वो ब्रहामन लोग अपना चतुरु माशा करके और चले रहे अब एक दिन की बात मेरी मासुब ब्रह्म मुर्त में ही गाय का जब दूद होने के लिए खरिक में बाड़े में जैसे ही गई और जैसे ही दूद निकाल करके द गिर गया दूद का बर्तन गिर गया और बेटा बेटा कह करके और गिर पड़ी बेटा मुझे कुछ खा गया कोई कीड़ा खा गया मैं दोड़ता हुआ आवाज मा के रोने की सुनकर के दोड़ता हुआ गया जाकर के देखा तो मेरी मा का नीला तो वर्ण हो गया आंखों की पुतलिया इस्तिर हो गई और देखते देखते ही मेरी मा दुनिया से बिदा होगा अब मेरी मा ही तो मेरा एक सहारा थी केवल एक मा और दुनिया में कोई और मेरा था भी नहीं मैं फूट फूट करके रोया इस संचार वालों ने धैरिये भी बंधाया लेकिन कहते हैं जाके क पिता खत्म होता है वही जानता है जिसकी मां गुजर जाती है वही जानता है कि मां क्या होती है पिता क्या होता है यदि साय से बड़े भाई का भी साया हड़ जाता है यदि परिवार का भाई मुखिया है यदि भाई भी खत्म हो गया हो तो वह भी अपनी प्रिणा को जानता है कि आज नारजी बड़े दुखी है और रहे हां विचार कर रहे हैं अब मा नहीं तो संसार मेरा कोई नहीं है यह विदाता तुने खुब किया अच्छी बात है हो सकता है कोई छूब कोई तु मेरा दूसरा मार्ग अपनाएगा अब दुनिया वालो ने विश्वास बंधाया। काया लेकिन मैंने निर्णे ले लिया कि कि अब यहां कोई नहीं है मा कांटिम संस्काषों मिने कर दिया अन्तिम संसकार कर के उसके क्रिया कर्मित्यादि करके जब 15,000 का कारियष से फ्री ह। मा की स्मृति मे कि मा की याद मुझे सताने लगी क्योंकि मा तू माई होती है तू कितनी अच्छी है तू कितनी भोली है प्यारी प्यारी है ओ मा तू कितनी अच्छी है तू कितनी भोली है प्यारी प्यारी है ओ मा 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 ओ जो दुनीया है बन है बातों का तू फुलवारी है ओ माँ ओ माँ ओ माँ ओ माँ दो खड़े लागी माँ तेरी अखिया मेरे लिए जागी है तू सारी शारी रतिया ओ दो कनलागी है मेरी अखिया दो कनलागी है मेरी अखिया मेरे लिए तू जागी है माँ सारी शारी रतिया मेरी नितियां पे दो नितियां भी किरेगारी है ओ मा ओ मा तो कितनी प्यारी है तो कितनी भोली है प्यारी प्यारी है हुआ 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 हु मा बच्चों की जान होती है मा बच्चों की जान होती है वो होती है किसमत वाले जिनकी मा होती है कितनी सुंदर है कितनी सीतल है कितनी सुंदर है कितनी सीतल है प्यारी प्यारी है ओ मा ओ मा तु कितनी भोरी है तु कितनी सुंदर है प्यारी प्यारी है भुली नावन विहारी लाल की नारज जी मा की स्मृती में खो गए है विचार किया एक माई तो सहारा थी अब यहां मेरा और कौन है और प्यारी नारज जी ने अब घरवार छोड़ दिया और वियावान जंगल की और चल दिया चलते रहे चलते रहे निर्जन वन में जब पहुंच गए उस विजन वन में पीपल का व्रक्ष है उस पीपल के नीचे आसन लगा करके और बैठ गए है जैसे जैसा भी गुरु मंत्र मिला उस गुरु मंत्र का जाप करते रहे लेकिन भगवान से डौरी लगा ले आखे बंद है जैसे यह आख प्रभू से डौरी लगाई तो भगवान का ध्यान लग गया और प्रेमियों उनकी ह準 में भगमान भिराजमान हो गें ऑगमान के उस स्वरूप का दरसन नारजी अपने हर्दय में करते रहे और अचानक रदय से मोर्ति गायव हो गई नारज बॐचलित हो गए अभी जिनका दर्शन किया था हो कहा गए कहां गई नारज जी फिर रोने लगए उसी समय पर सुंदर आकाश्वाणी हुई और आकाश्वाणी ने कहा भीया तुम जैसे अधकत्रिय योगियों को मिरा साक्षात्कार नहीं होता है तुम्हारे अभी तक तुम्हारे हिर्दे की तुम्हारे मन की मलीनता समात नहीं हुई है अभी इस जनम को तो तुम त्याग दोगे भीया और उसके बाद जब जनम लोगे उसमें मिरा साक्षात्कार होगा अब इस मलीन सरीर को जब तुम छोड़ोगे उस समय पर तुम्हें पीड़ा नहीं होगी अन्यता जीव जब विदा लेता है तो बहुत पीड़ा होती है वो पीड़ा तुम्हें नहीं होगी इतना कहकर के आकाश्वाणी शान तुम्हें और नारजी भगवान की भक्ति करत दे एक दिन बिदली सी कौंधी और नारजी ने वो सरीर छोड़ दिया और प्रेमियों प्रलै का समय आया जैसे ही प्रलै में सब को समेट लिया हो और के इस नाभी कंमल से क्म रही गंडंगे नाभी से कंमलं कंट से ब्रहत Pe और ब्रहती मरिकित की साथ में नारजी का धू. रजुर्वाव दसवे रूप में नारज का आगमन हुआ है तो प्रेमियों सुची manej कहते है रिशियों किए राजनत परिक्षित संतों का जो आगमन है संतों का जो चरीत्र है मनुष्य मात्र को प्रेड़ना देता है कि तीरत गई तीरत गई ते एक फलो सद गुरू मिले फल चार कि तीरत गई से एक फलो सद गुरू मिले फल चार जीवन सफल हो नर तेरा कहे कबीर विचार कहे कबीर विचार कि हीरा वहान खोलिये क्योंकि हीरे की पर कौन जानता है जोहरी ऐसे भगवान का चरीत्र भी भक्तों के सामने ही कहना चाहिए है जो भगवान के निंदक है उनके सामने यदि भगवान की कथा भी कहोगे तो वो तो फिर भी भगवान की निंदा ही करेंगे हीरा वहान खोलिये जहां कुझडों की बाट है हीरा वहान खोलिये जहां कुझडों की बाट बांधों चुपकी पोटरी लागाउं अपनी बाट कि ए रिशियों कहते हो कि नदी में पानी ना हो तो नदी बेकार है और रिष्टों में यदि प्रेम नहीं तो रिष्टे बेकार है वो रिष्टे किस काम के जिन रिष्टेदारों में आपस में प्रेम नहीं हो तो नदी में पानी ना हो तो नदी बेकार है रिष्टों में तो रिस्ते बेकार है और घर में बेटी ना आएं तो वो घर आंगन बेकार है बेन बेटियों का घर में आगमन आते जाते ही अच्छा लगता है घर में बेटियों बरसों बरसों हो गई बेटिया नहीं आरी बेहन नहीं वो कई का घर है घर में बेटी ना आए तो आंगन बेकार है और धर्म में धन नहीं लगा तो धन बेकार है ऐसे क्रोड़ों रुपे भी किसी के पास है तो दिकार है उस पैसे को जिसका धर्म में पैसा नहीं लगता हो और जिसका थोड़ा सा भी पैसा लगता है चाहे सो जीवन में संत और ब्राह्मन नहीं संतों की सेवा और ब्राह्मनों की सेवा नहीं तो समूचा जीवन ही बेखा रहे है तो प्रेमियसूद जी महाराज कहते हैं हेरी जी हो शुक्देव जी महराज कथा सुनाएंगे किसको परिक्षित को शुक्देव जी महराज कथा सुनाएंगे किसको परिक्षित को शुक्देव जी महराज का तो जनम हो गया लेकिन अभी परिक्षित जी महराज नहीं आये हैं तो परिक्षित कौन है परिक्षितो रथा राजर स जनम कर्म विलायनम संस्थाच पांड़ु पुत्राणाम वक्षी कृष्ण कथोदयम कि सौनका दिग्रिशी कहन लगे गुर्देव आप हमें परिक्षित जी महाराज के जनम की कथा भी स्रवन कराओ तो प्रेमियों हस्तिनापुर के राजा है प्रतीप और महाराज है शांतनु जब राजा है तो शांतनो के किके BIG वगवान की भकति कर एक दिन वर्ड़ी रुप में प्रगट हो गई और गंगा जैसे ही प्रगट हूई कि शांतनों ने गंगा को देखा तुम ही तो गें और गंगा से जाकर कि निवेदन कर दिया दिवी तुम जो भी हो मैं तुम से विभाव करना चाहता हूं गंगा ने कहा राजन विभाव तो कर लोगे लेकिन मेरी एक शर्त है संतान के मामले में जो मैं कुछ कहूंगी करूंगी मेरा निर्णे मेराई होगा आप उसमें धखल नहीं देखे शांतनों ने खा ठीक है और प्रेमियो गंगा के साथ सांतनों ने विभाव कर लिया शांतनों का विभाव हो गया समय आने पर पहले पुत्र का जनम हो गया लेकिन गंगा अपने पुत्र को ले करके और चल दी शांतनों जी रोक नहीं सके और नदी में जा करके बहा दिया एक एक करके साथ पुत्र बहा दिये आठवा पुत्र जब उले करके जाने लगी शांतनों जी खड़े खड़े देख रहे थे लेकिन अब रहा नहीं गया और आद तो रोक दिया अरे तू कैसी मा है पता नहीं अपने पुत्र को कहां ले जाती है इस पुत्र को मैं नहीं ले जाने दूगी गंगा कहने लगी महराज आपने मुझे बचन दिया था कि बचन दिया होगा लेकिन नहीं तो ठीक है महराज आप पुत्र को सभालिये मैं चली और गंगा ने सांतनों का त्याग कर दिया गंगा तो चली और प्रेमियों जैसे ही पुत्र को रखा समय बीता लेकिन अब पत्नी का वियोग सांतनों को सता ने लगा राजा दिन प्रति दिन कमजोर होने लगा क्योंकि गंगा छोड़ करके चली गई राजा का पुत्र जो है बड़ा होने लगा चिंता दिन प्रति दिन सता रही है एक दिन कोई गंगा के किनारी पर बैठे हुए हां गंगा की इस ब्रति में याद में उसी समय पर एक धीवर की गन्या को देख लिया मच्वारे की वेटी है जिसका नाम है मत्स गंध्या और दूसरा नाम है सत्यवति प्रेमियों जब सत्यवति को देखा आज सत्यवति से भी वही प्रस्ताव कर दिया जैसे गंगा से किया था आपसे विवाव करना चाहता हूं लेकिन प्रेमियो समय समय की बात है कैसी बात नहीं गंगा शांतनु के पास ही आई है इनके पिता के पास में भी गंगा आ गई थी वाराज प्रतीप के पास में भी जैसे लेकिन समय की बात है प्रतीप से क्या कहा था और सांतनु से क्या कहा कई बार ऐसे होते हैं कई बार ऐसा देखने में आता है अपने बेटे की शादी करनी हो लड़की वाले विचारे खुब चक कर काटते हैं लेकिन भाव बढ़ जाते हैं और फिर ऐसी इस्तिती आ जाती है कि फिर चला चला करके रिष्टेदारों से कहना पड़ता है कि शादी करवा दो बेटा की कहीं से कि भाईया जब आये थे तब तो नहीं किया तुने अच्छे अच्छे रिष्टे ठुकरा दिये और अब तुझे खुद को कहना पड़ रहा है वही हाल गंगा का हुआ गंगा के साथ भी ऐसाई हुआ गंगा स्वयम पहले प्रतीप राजा के सामने आई थी शांतनों के पिता के पाश आकर के और दाहीनी जांग पर आकर के बैठ गई गंगा प्रतीप ने कहा देवी तुम कौन हो और कैसे आकर के बैठी कि मैं गंगा हूँ मैं आपसे अठी listy यह लूँदी मेरी बाइजांग पर आती तो मैं तुम्हेजियार कर लिता इसलिए मैं तुम्से विभाव नहीं करोंगा हां मैं तुम्हें वचंत देता हूँ मैं तुम्हें पुत्र वधु बना लूँगा बेठी की बहु बना लूँगा ओ पुत्रok नियृ पड़ा था विभाव के लिए यह समय समय की बात है पिता तो गंगा को च्छोट त्याग दिया था और यहां पर गंगा स्वयम सांतनु को त्याग कर के चली गई है कि आहए परयमियों सत्यवती से विवाव का प्रस्ताव रग दिया सत्यवती में ने कह दिया मेरे पिता से बात करो इफ करऊ मैं पूंच गया जाकर की प्रस्ताव कर दिया थिवर ने कह दिया मराज आपके पहली वाली पत्नी का एक पुत्र है राजगद्धी पर तो वही बैठेगा यदि मेरी बेटी का पुत्र राजगद्धी पर बैठे ये वचंत वो तो मैं अपने बेटी का विभाव कर दूँ अब किस धरम संकड में पड़ गया आ गया घर कुछ कह नहीं सका अब अंदर चिंता सतारे है मंत्रियों से मालुम किया कि माराज इनंके दुख का करण हाप हो अच्छा कि हाँ पता लगाया और धिवर के पास पहुंच गये धिवर से जाकर के कहा कि माराज आप अपनी बेटी का विभाव मेरे पिता के साथ क्यों नहीं कर देते कि माराज राज quis तो आप बैठोगे जदि राजगर्दी पर मेरी बेटी का पुत्र बैठे तो मैं अपनी बैठी का विभाव कर दूं देवृत ने कहा कि ठीक है मैं राजगादी पर नहीं बैठूँगा कि नहीं महराज आप तो नहीं बैठोगी लेकिन आगे चल करके आपकी संथान बैठ गई तो उसी समय पर द्रेवृत ने सूर्य भगवान की साक्षे में अटल प्रतिग्या कर दिया कि मैं सूर्य भगवान की साक्षे में अटल प्रतिग्या करता हूं विश्म प्रतिग्या करता हूं कि मैं आजीवन ब्रह्मचारी रहूंगा मैं विभाव नहीं करूंगा और प्रेमियो सत्युवति के साथ विभाव हुगया है। और देवर्द कातब से नाम पड़ गया है भिश्म पिथा। जोची माराज केते हैं हे राजन अग शत्युवति के यहां पर पुत्रों का जनम हुआ चित्रांगत और विचित्र विरिये। लेकिन प्रेमियों चित्रांगर तो मारा गया वे चित्र भीरिये के यहां पर रानिया के रूप में जवाई अंबा अंबालिका और अंबिका स्वयम भिश्म पिता में एक स्वयम बर से लेकर के आये थे अंबा ने भिश्म पिता में से तूनर, और नुफु उन्हें नुफु तूनुब ढूनियायास, साथ मी को जाया है। कर दो कर दो कर दो अंबिका और अंबाली का जो है इनके यहां परवन्च चला है आगे राणियों के वेद्वियासी माराज के मात्यां से वेद्वियासी स्वयमा करके और कहा था सत्वति से यदि आपके पुत्रवधू आसिरवाद प्राम्त करें तो संतान हो जाएगी और पेनियों लेकिन गा पट्टी बाल करके आई पुत्र मिला लेकिन अंधा पुत्र मिला ओ है महाराज धृत्राश्ट कर दूसरी रानी जो पांडूल पेट करके आई पुत्र मिला लेकिन पांडू रोगी मिल गया उन्हें सत्वति ने बड़ी भूश का बेटी दुबारा जाओ लेकिन बहूत द दासी को भीज ली दासी ने सोचा के संतों से क्या शर्म करनी निर्द्वन होकर के निकल गई है आसिरवाद मिला और भक्त विदुर का जनम हो लिया है शुगदेव जी कहते हैं राजन परिक्षित और उधर सूची माराज रिशियों से निविदन कर रहे हैं राजन अब द पुत्रह अर्जुन भीम और युदिष्टर मादरी के दो हैं नकुल और सेदिव पांचों भाई हैं पांडव कौरव सों हैं बढ़ाईपता है दुरियोधन शमय व्यतित होने लगा लेकिन प्रेमियों कौरव पांडवों से इर्शा करने लग गए जलन करने लगे क्योंक शमाज में प्रतिष्टे लगों में चर्चा चलने लगई अब प्रेमियों दुरियोधन अपने पिता को कौस में लग दृत्राष्ट से जाकर के बात-बात को जड़कने लगा और कैन लगा पिता जी कि मुझे हार स्विकार नहीं है मुझे नीचा देखना पसंद नहीं है अब धीरे धीरे पुत्र मुह में धृत्राष्ट भी अंदा हो गया कि यदा यदा तुराजन श्वशुतान शाधुन पुष्ठान धरमेल विनाष्ट दृष्टि ही आतुर विशाष्था श्वशुतान विवन्धुना प्रवेश्य लाक्षा भवनेगदा है आप तो प्रेमियो दृष्टन नीचा दिखाने की कौसिज करता बात बात पर उनके गुरु है गुरुद्रोणा चारिये कृपा चारिये विश्म पिताम है आधी उनको शमजाने की कौसिज करते लेकिन दृष्टन की समझ में नहीं आता दिन प्रति दिन उनका बैर गया एक दिन सभा में गुरुद्रोणा चारिये कृपा चारिये आधी ने सभी ने समझाया दुर्योधन को भी समझाया महराज दृत्राष्ट से भी खांग महराज क्योंकि प्रेमियों पांडु जो राजा था अल्प अवस्था में ही प्राणांत कर बेठा अल्प अवस्था में ही प्राणांत हो गया इसलिए पांड़ों के जो जीवन या अपन का जो आधार था वो केवल धृत्राष्ट पर रह गया ताउ पर तो क्रिपाचारी आदिस समझाने लगे महराज आपके भाई के बेठे हैं ये भी आपके ही है इनको इनका पैत्रिक इस्सा दे दीजिए ज्यादा नहीं तो थोड़ा लेकिन इस्सा तो इस्सा ही है देदु महराज समझाते लेकिन दुर्योधन बीच में आजाता कई बार सभाई हुई लेकिन कोई निर्ण नहीं हो पाता आकिरकार प्रेमियों निर्णे हुआ एक दिन और वार्णा वरत का राज दे दिया गया वो वार्णा वरत का राज जो जंगल और केवल निर्ण छेत्र बंजर भूमी का इलाका लेकिन प्रेमियों इंद्र को प्रसंद करके और जुन ने उसको भी सुन्दर बना लिया और वो हो गया इंद्र प्रस्त शमय ब्यतीत हुआ अब तो प्रेमियों इंद्र पर अत्याचार होने लगे लाग का भवन बना दिया और लाग के भौन को जलाने का प्रियास किया लेकिन बिदुर के सैयोग से लाग के भवन से भी ये बच गए और प्रेमियों विस्का भी पान करवाया लेकिन उससे भी बच गए पीतो रही हो अब प्रेमियों जब जब अत्याचारा दिक होने लगा तो प्रेमियों शामरे बिहारी को पता लग गया शामरे बिहारी ने अक्रूर से का अक्रूर भया तुम जाओ मेरी भूआ के बेटे हैं उन पर अक्त्याचार होना है उनके समाचार लेकर के आओ कौसिस करना धृत्रास्ट को समझाने की और प्रेमियों अक्रूर जी यहां से चल दिया हैं अक्रूर जी जैसे ही पहुचे और जाकर के मिले हैं पहले तो कुंती से पाड़वा की जो मा है और जाकर के निविदन कर दिया है तो कुंती कहने लगी अपी श्मरंतीने सोम्या पीतरव भ्रात रश्यमे भगिन्या भात्री पुत्राश्य जामय साख्यमे वचे अरे भी मेरे भाई भती जे सब कुशल्टो है क्योंकि माताई जब सश्राल में रहती है बर्सों जब बीत जाते हैं नहीं जाना होता है जो जो अवस्था ढलती है पियर पक्षशे उतनी ही दूरिया पन जाती है जब तक पियर में भाई है तब तक तो ठीक है लेकिन अब भती जे हो गए और पद मिल गया भुआ का तो समय दूर दूर हो जाता है कि आज कुंति भुआ बन गई है अपने पियर को याद कर रही है अक्रूर जी से मिलकर के और समाचार पूछा है करिये भाईया मेरी इन बेटों पर कैसी विपत्ति आई है जब से इनके सिर से पिता का साया हट गया है तब से इन दुष्टों ने मेरे पुत्रों को बड़ा कश्ट दिया है क्या वो क्रिष्ण कभी मेरे बेटों की सुद्ध लेंगे कि प्रेमिय कुंति का बड़ा भारी दुख है कुंति को समझाया बहें भैरिया रखो दुख है तो सुख भी मिलेगा अब यहां से समझा करके और अप्रूर जी पहुंच गए हां दृत्राष्ट के पास अब दृत्राष्ट से जा करके समझाया कहा मराज ये आपके भाई के बेटे हैं ये भी आपके ही हैं इनको अपना पैत्री किस्सा दे दो यादा नहीं तो कम लेकिन नहीं माना और प्रेमिय उक्रूर जी भी समझा करके चले गई है अब प्रेमिय उधर जहाँ पर वरनावरत का ख्शेत्र दिया था पर यग्य करो और यग्य कायोजन कर दिया है उस यग्य में दुर्योधन आभी को भी बुलाया करण को भी बुलाया सभी पहुंचे हैं और जैसे ही उस महल में उस माया भी महल में दुर्योधन प्रवेश करने लगा तो उसको प्रेमियों कैसा दिखाई दे रहा है इस्थले भ्ये ग्रिहात वस्त्राल्तम जलमत्वा इस्थले अपत्व जल तो थल दिखाई देने लगा और थल जल दिखाई देने लगा ऐसा प्रतित जब हुआ सूखे को तो पानी समझ करके और कपड़े उचे उठाली और चलने लगा और जैसे ही आगे जान पानी भरा हुआ उसको सूखा समझ करके चलने लगा और पानी में गिर गया है कपड़े भी गए उधर प्रेमियो जरो के से देख रही थी द्रोपती और उधर सामने से देख रहे थे मंद से पांडव पांडव खिलकला कर हस पड़ी किवल युदिष्ट्र के अलावा क्योंकि भगवान कृष्ण की मंद मंद मुश्कान जो थी वो उनकी सहमती थी जैसे इनका हसना और द्रोपती का महल से देखना जैसे द्रोपती ने मन ही मन कह दिया हो कि वस्तमें अंधे की अउलाद तो अंधी ही होती है और प्रेमियो यही बात दुर्यधन को कांटे की तरह चुप गई और दुर्यधन उसी कदम से उन्हें कदमों से वापिस चल दिया है आगे नहीं बड़ा अपना अपमान समझ करके आ गया और प्रेमियो मामा सकुनी की सहायता ले ली है कहते हैं जिस घर में ससुराल पक्ष की चलती हो वैगर जल्दी ही चौपट हो जाता है भाई कैसे भी हो दो बात कभी कौन से समाज में कौन से वरग में कौन से परिवार में आपस में दो बात नहीं होती है बहन बहन भी लड़ती है और भाई भाई भी लड़ते हैं लेकिन समय आने पर भाईयों को एक हो जाना बिना भुलाएं सही यते बिना बिलाए आ जाते हैं और उनको ना समाज और लोग जादा ज़्जत देते हैं कि मनाकर जो आने आने वाले हां उन से ज़्यादा आच्छे वो है जो बिना बुलाई आजाए ऐसे समय पर तो प्रेमियों वो भाई है वो प्रेम है अब प्रेमियों जैसे ही साले जब सलाकार हो गए तृत्राष्ट के दुर्योधन अपने मामा की सलाव लें आउले चाहिए परीवार वालों की कैसे भी हो क्योंकि वो अपने खुंके हैं उनकना फुन का रिस्ता है अब जैसे हमेसा आउनका चाहिए चैसरी लेकी प्रेमियों अब शकुने ने अपनी चाल चली जैसे दुरियोंधन के लड़ने के लिए तयार हो गया तका भांजे धैरिय रखो धैरिय रखो ऐसे नहीं ऐसे किसी से लड़ाई नहीं लड़नी है । लड़ाई तरीके से से लडनी है आप अपनी चाल चल लए है आप छांजे कम करो मैं जुएimana खेल का बड़ा ही सातीर हो इसलिए जुए का खेल खेलो यह अछा मामा मा हां उन पांड़ों को जुए के खेल में बुलाओ चौ शर का खेल होगा अच्छा और चौश या खेल के लिए ब्रेमियों विदूर करके कहा कि महराज रहतों मैं हस्तिना पुर से पत्र लेकर के आया हूं और आपको छॉष्पर के खेल के लिए मंत्रित किया यह को tysy यूदीश्णीस जी कहने लगाaking चाचा जी आप तु जानते हो चौसर का खेल बहुत बुरा है और परिवार परिवार के लिए जानता तो मैं भी हूं लेकिन मैं तो उनका एक दास की तरह हूं मेरा काम है निमंत्रन लाने का अब आगे विचार तुम स्वयम करो ठीक है चाचा जी मैं चलूँगा मैं नहीं भाईयाओं को भी साथ में लूगा और पांचों भाई चल दिये हैं और प्रेमियों जैसे ही वहां पर सभा में पहुंचे हैं सभा लगी हुई है गुरु द्रोनाचारिय क्रिपाचारिय करण दुशाशन दुर्योधन आदि सभी बैठे हुए हैं और सभा में प्रस्ताव के लिए निवेंदन कर दिया है युदिष्ट जी ने दुर्योधन मैं यह जानना चाहता हूं इस चौशर के खेल में जुआ के खेल में जुवारी कौन है कौन है मेरे सामने खेलने वाला कि दुर्योधन कहने लगा भी आपका प्र प्रेमियोग और प्रेमियोग संझाया लेकिन नहीं और चौसर के खेल से डरते हो क्षत्रियों के लिए तो यह सान और सोकत है कि भीक है और प्रेमियोग जुआ का खेल चालू हो गये और दाव पर लगने लगी संपत्ती पहले धन संपत्ति लगी जमीन लग गई है और प्रेमियों इधर पहले क्योंकि सातिर जुवारी है विदुर्प के नम से शकुनी पहले तो जिता दिया और फिर चाल चली और कपड से उनका जीनने लगा है एक-एक करके हारने लगा तो प्रेमियों सब कुछ छेत्र जो था वो हार गई अब दाओ पर लगा दिया भाईयों को स्वयम को भी दाओ पर लगा दिया और भाईयों को भी हार गई है अब सबा में बेठे विये हैं करण जैसे दानी और महराज गुरु द्रोणाचारिय क्रपा जारे जैसे विद्वान भिश्म पिता में जैसे लेकिन कहते हैं ना जब ब कदली सीप भुजंग मुखव स्वाती के गुनतीन जैसी संगती बैठिये थे सोही फल दिन यदि आप शराबी के पास बैठोगे तो आपको एक निक दिन तो लतुसकी लगेगी एक निक दिन तो आपको शराबी बना देगा हो और यदि आप किसी भांग खाने वाले के पास बैठोगे तो वो नसा आपको लग जाएगा लेकिन यदि किसी भक्त के पास में बैठोगे तो आपको भक्ति का चसका लग जाएगा निवेदन कर दिया कि जब हार गए है कि विश्म पिता में बीच में खड़ी हुए हां खूब समझाया लेकिन बार बार अपनी गरदन को मार करके और क्या करें क्योंकि उनके सामने मजबूरी थी केवल राज सिंगाशन की अपने पिता को वचन दिया था विश्म पिता मेंने वो उसके साथ हैं जो राज सिंगाशन पर विराजमान हो गए इसलिए वो बंदे हुए थे समझाने का खूब प्रयास किया लेकिन नहीं समझ में कि एक और प्रति सोध है एक और अपमान भिश्म घिरे हैं पीच में गेहरी नदी शमान धर्म राज का धर्म भी बंधा जुएं के पास जुआ बुरा है खेलना ये करे बुधी का नाज जुआ बुरा थे खेलना ये करे बुधी का नाज धर्म राज युदिष्ट्र की बुधी भी मारी गई है प्रेमियों जुआ ये आजकल तास्पत्ति का खेल भी और आजकल तो एक मोबाइल पर और चल गया जो बहुत सारे घरबरबाद हो ये जुई का खेली है ये जुई हारते गई हारते गई और फेमियों अब जब पांचों भाई दाओ पर लगें और पांचों भाईयों को जब हार गए तो भी आप तो हम सब कुछ हार गए दुरिदन के लगा युदिष्टर अभी तो हैं तुम्हारे पास कि क्या पांच पतियों वाली वो नार द्रोप्ति द्रोप्ति का नाम लेते ही तो बिश्म पिता में आदी खड़े होंगे लेकिन सब को ललकार दिया दुरिदन ये केवल हमारा आपसी भाई भाईयों का खेल है कोई नहीं बोलेगा बुजुरु और प्रेमियों सिर जोड़ करके और भिश्म पिता में बैठ गए और प्रेमियों युदिष्ट जी ने द्रोप्ति को भी दाव पर लगा दिया जो ही द्रोप्ति को दाव पर लगाया पासा फैके और द्रोप्ति को भी हार गई है द्रोप्ति को हारते ही तो दुरियोधन अपनी भुजा उठा करके खड़ हो गया और पांडव को लज्जित करने लगा काक तुम मेरे दास हो बुलाओ उस पांच चाली को वो पांच पत्यों की अधन उस पर हाथ जाएं लेकिन भाई की और कोई शारा नहीं और चुपचाब बैठे बैठे जो इक्षत्री है आज जुकी होई है और प्रेमियों कि दुरिधन ने प्रतिकामी को बुलाया प्रतिकामी तुम जाओ और उस द्रोप्ति को बुला करके लेके आओ दुर्प्ति को लेके आओ और प्रेमियों यहां से चला है प्रतिकामी मैं एल में जाकर के दुर्प्ति से का महरानी आपको शभा में बुलाया है दुर्प्ति ने कहा औरत और सभा में सारी बात बताई कि महरानी जुएं का खेल हुआ उस जुएं के खेल में आपको भी हार गए हाँ सबके साथ में अब को बुलाया है दुरोप्ति ने कह दिया ओन जुवारियर युठ जाकर के कह दो वो पहले स्वयम हा रहे है या मुझे हा रहे है पहले इसा कहा है अब तो दूरियोधन क्रोधित हो गया आखे लाल हो गई कहने लगा वुष पांच पतियों की नार की इतनी ओकात दुशासन तुम जाओ और उसे बाल पकड़ करके खेच करके लिया हो और प्रेमिय दुशासन यहां से चला है और जाकर के द्रोपती को आवाज दी ललकारा जैसे द्रोपती उत्री कि इस पकड़ लिये पीछे से और पकड़ करके लेकर के आ रहा है द्रोपती रोने लगी भीया मुझे छोड़ो छोड़ो अब तो रोते रोते द्रोपती आई जैसे इस अभा में लाकर के छोड़ा है कि राजिग पाटे सबहार कर कि राजिपाटे सबहार कर हारे भाई चार दास बने दासी बनी तो पांचालीशी नावार हार अया है कि रोती आखर गड़ी हो गई है चारो तरफ देखा सभा में संदाट है भी शमपितामय की तरफ देखा गर्धन जूकी है गुरु द्रोनचारी की तरफ देखा क्रिपाचारी की तरफ देखा लेकिन कुई नहीं बोल रहा है द्रोपति की आँखे लाल हो गई और कहा ये काईरों की सभा में आज द्रोपति स्राप देती है इतना कहते ही तो गांधारी जिसने पट्टी बांधर की ती आँखों पर कहने लगी देवी ए द्रोपति मैं तुम्हारे हाँ जोड़ती हूं स्राब मत दे बिटी स्राब मत दे मैं तुझे वचन देती हूँ मैं तुमें तीन वचन देती हूँ जो तु मानेगी मैं वह है पुरे करेंगे दुरुपती कहने लगी ठीक है मेरा पहला वचन यही एक मेरे पतियों को दास भाव से मुक्त कर दो कि ठीक है देवी मुक्त किया दूसरा वचन मेरे पतियों को अस्त्र सस्त्र से मुक्त कर दो कि विटी किया और तीसरा वचन में मांगूंगी नहीं क्योंकि क्षत्रिय इस्त्री जो होती है वो तीसरा वचन मांगती ही नहीं कितना केक करके द्रोप्ति बैठ रही है आखोंसे आशुक गिर नहीं रहे ह। अधोसे बर्शमत हो रही है इस सबामे मेरा कोई नहीं है यह अब तो जब कोई नहीं है मेरा तो अब कौन हो सकता है तो प्रेमियों आप द्रोपती ने सावरे बिहारी को याद किया है सावरिया कोने हारे गोमरी पीर सावरिया कोने हारे गोमरी पीर सावरिया कोने हारे गोमरी पीर बीच सभा में खड़ी खड़ी रो इच सभा में कड़ी रो कोने बंदा वे थीर सावरिया कोने हारे गोमरी पीर सावरिया कोने हारे गोमरी पीर स्ब्सक्राइब शफिए तकोड़ी रो कि बीच सभा में कड़ीं कड़ीं कौने पन्धावे दीर नामरियाद कौन हवे को मारिकी दुरियो धने ने पुरी रे विचारी खिच्वायो रे मरूचीर दुरियो धने पुरी रे विचारी खिच्वायो मरूचीर आख्या बंद हुई है सब की आख्या बंद हुई है सब की लग्योरे कलेचा मैं तीरे सावरियाद कौन हरे को मारिकी सावरियाद कौन हरे को मारिकी सावरियाद कौन हरे को मारिकी क्वंद हुई आख्या बंद हाँ कर दो कर दो कर दो कर दो आजे नहीं आया मारी लाजे चली जावे यो क्या लिखी तगदीर जो नहीं आया मारी आजे नहीं आया मारी लाजे चली जावे यो क्या लिखी तगदीर आजे नहीं आया मारी लाजे चली जावे यो क्या लिखी तगदीर बचा सके तो आजे बचा ले बचा सके तो आजे बचा ले तू ही रे धर में को हो फीरे सावरिया कौन हरे गो सावरिया कौन हरे गो मारी पीर सावरिया कौन हरे गो सावरिया कौन हरे गो सावरिया कौन हरे सावरिया कौन हरे गो दूपद सुता की तेरे सुनी तो आगे गांगे दूपद सुता की तेरे सुनी तो आगे से मुरार दूष्ट दुशासने की चते हार्यों दूष्ट दुशासन की चते हार्यों इतनों पढ़ायों चीरे सावरिया कौन हरे गो आही चते हरे गो सावरियार गिरिदागी ए बड़े दूड़ायों का दूब करॉशा हरे भी सावरिया ऐ आयरे गिरिदागी एए बलेबर burst बचारी ना ओहो बचा सके को आज बचाले तु ही धरा में को भीर तामरीला कोने हरे गोबा बचालिया कोने हरे गोबा बचाले बुले विन्दावन पितारी लाल की आशुतोष भगवान की जय जय स्री रादे जय जय स्री रादे जय जय स्री रादे श्याँ प्रिमियों द्रोप्ति ने बड़ी कर्णू पुकार करी है यह बिहारी अब संसार में मेरा कोई नहीं है अब के वले तू ही है द्रोप्ति की कर्णू पुकार रोरो करके जब प्रार्थना करी और सांवरे बिहारी चीर ही बन करके साड़ी ही बन करके दुशासन साड़ी खैस्ता खैस्ता ठक गया विचार करने लगा कि यह नारी है या सारी है या सारी में नारी है ठक गया देव सोकर के घिर पड़ा है और लेकिन दियोती की साड़ी का कोई और छोड़ नहीं कोई किनारा नहीं और प्रेमियों जो ही बड़े बुजिर्गों ने शभका विसर्जन करना चाहा ललकारा दुरियतन को दिशाशन को दुशाशन ने फिर भी एक प्रिस्ताव रख दिया जो यह कहा पिताम है द्रोनाचारी के सामने निवेदन कर दिया कहा पितासरी पिताम है गुरु द्रोनाचारी एक मौका और इन पांड़ों के लिए अब के भार जुआ का खेल में यदि जुए के खेल में जीत जाते हैं तो जो हारी हुई संपत्ति है वो सारी की सारी लोटा दी जाए गए लेकिन अब पुन है यदि ये हार जाते हैं तो बारे वर्स का बनवाज और एक वर्स का अज्यात आज और प्रेमियों लेकिन दुबारा भी वही चल कपट से वही शकुनी के पासों के माध्यम से पुने खेल रचाया और पुन हैं फिर भी हाल जो आज फिर वही बारे वर्स का बनवाज मिला और बारे वर्स का बनवाज के लिए पांचों भाई वनवासी होकर के चल दिया हैं साथ में हैं द्रोपती मा को तो वहीं पर उने के संक्रक्षन में छोड़ दिया है कुंती को को और पांचहों भाई वन वन में भटकते रहे बारे वर्स का बनवाज मिलें Gew dw प्रेग्व्यों कहते ने दुष्ट的्रता नहीं छोड़ता है शजद्यक्ति कितना भी उनसे बच करके रहे लेकिन दुष्ट व्यक्ति दुश्टता नहीं छोड़ता इनको बनवास का समय भी चैन से नहीं काटने दिया वहाँ पर भी कई प्रकार की प्रेड़ा पहुंचाई गुप्ति रूप से भी एक वर्स का ज्यात वास जब करके आ गए आज अपनी नगरी में आए आकर के जब अपना पैत्री किस्था मांग लिया तब भी वो पैत्री किस्था नहीं लिया समझाया सबने लेकिन नहीं समझ में आया और प्रेमियों किदर सामरे भीहारी द्वार का पूरी में विराजमान हर सामरे भीहारी निविदन करने लगे अपने सलाकारों से और विचार किया कि मेरी भुआ के पुत्रों पर बढ़ा अत्याचार हो रहा है मैं रिष्तेदार हूं और रिष्तेदार का फर्ज होता है यदि अपना रिष्तेदार कोई कष्ट में है पेडा में है तो किसी भी प्रकार के भाईयों में आपस में यदि कोई बैरभाव बन रहा है तो रिष्तेदार का फर्ज होता है कि उनमें कैसे भी करके सुलह करवाएं उनमें कैसे भी करके करें प्रेम को बढ़ाएं रिष्टेदार एसा नहीं हो जो आilateral करके और घी का काम करनें को रिष्टेदार है जो आतर के किसी भी परकार के अपने रिष्टेदारों को में कोई बात बन հही है तो कैसे भी करके सुले करवादें उनमें तो उनके लिए अची बात ये भी एक पुण्य का काम है एक धर्म का काम है सामरे बिहारी ने सोचा का मुझे चलना चाहिए मेरे भुआ के फुत्रहार कैसे भी करके उनको शमझाओं और सामरे बिहारी यहां से चल दिये हैं कहां हस्तिनापुर और प्रेमियों हस्तिनापुर जब चले हैं उधर निमंत्रन भी आ गया है सांवरे बिहारी के पास में बुलावा भी आ गया तृत राश्टका और सांवरे बिहारी के आगमन में पूरी हस्तिनापुर को सजा दीख दी पांदरवाल लग रही है जगे जगे तोरण द्वार लग रहे हैं सांवरे बिहारी सोचने लगे हुआ है अच्छी सुन्दर व्यवस्ता बना रखी है जो ही रताया सांवरे बिहारी का और जैसे ही सभा में पहुंचे है बड़े आउभागत से दृतराश्ट दुर्योधन द ग्रिश्न एवासुदेव अब बताइए आप मेरे अनुज पूत्र पांडू के जो पूत्र है उनकी और से क्या संदेश लाए हैं क्या प्रस्ताव लाएं हैं ? कनय यह कह लागा महराज मैं उनकी और से कोई प्रस्ताव नहीं लेकर के आया हूं मैं तो केवल मेरा ही एक प्रस्ताव लेकर के आया हूं लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं जो मैं स्विकार कर लूँगा उसे पांडव स्विकार करने में जराबी संकोच नहीं करेंगे मैं आपको विश्वास दिलाता हूं यह मराज आप तो ज्ञानी है ध्यानी है धर्म के ध्वजें आप जानते हो सांती कोई प्रस्ताव नहीं है जिस पर कोई विवाद चले मैं पांड़ों की वर से यो मानिये के वल सांती पाजारी जैसे विद्वान यहां पर सभा में मौझूद है विराजमान है आज जैसी यो धाओं की भीड़ इस समाज में हैं इस सभा में हैं संसार के किसी भी सभा में नहीं है इसलिए महाराज कैसे भी करके इसे एकता को बना लीजिएगा यदि यह पिखराव हो गया तो म मेरा तो यही कहना है यह माराज आप भरत के वंचज हैं धरम की धरोहर है इसलिए शांति के प्रस्ताव को श्विकार कर लीजिए इतिहास गांधार नरेश से भी यह नहीं पूछेंगे कि उन्होंने दुरूत कीड़ा में अपमान क्यों किया था इतिहास युवराद दुर इस नहीं करेंगे कि उन्होंने इस प्रकार से चल चपट क्यों किया क्योंकि वह सब कपड़ू आपकी सभा में हुआ है आप से पूछेंगे इसलिए महराज समय अभी तक कि समझा दिया इसलिए ज्यादा नहीं मैं तो यह कहना चाहता हूं यह आपके भाई के पुत्र हैं आपकी च्छाया में पले हैं बड़े हैं और फिर आपका भाई खत्म हो गया उसके बाद में तो आपकी जिम्मेदारी ज्यादा बनती है बड़े भाई यदि मालो साया हट गया है तो छोटा भाई का फर्ज बनता है बड़े भाई की संतान ह उनको अपनी संतान के समान ही समझें इसलिए माराज कुल को ये कत्रित कीजिए पांडवा आपकी छाया में पले हां बढ़े हैं खेले हैं आपके सनेह में आज उनका भी इतना ही हक है जितना दुर्योधनका है इसलिए कि कौन राह किस की इतके धरा बता ये कौन करे प्रतिक्या शमय की रखे भेरिये हर्मों कि सावरी बिहारी बहन द्रोपती की और भी देख रहे थे जो आखों से बर्शांत हो रहे थी मन ही मन बहन को जैसे कह दिया हो मत्रो भेहन द्रोपती जीवन है संग्राम दीरज धरो मन सांत कर पूर्ण होंगे शबकार सब जगे ऐसा नहीं है कि यहीं पर ही जूट बोलते हो लोग यहीं पर यहीं की सत्यवादी हो सब जगे जूटे और सब जगे सचे लोग है यह गाओ-गाओ की गटना है प्रेमियो अच्छे लोग सब जगे मिलते हैं और दुष्ट लोग भी सब जगे मिलते हैं कि एक बार कथा करने के लिए वैसे भी तो आ जाते हैं कि महाराज हम आपके उमें कथा करना चाहते हैं कि ऐसे कई विद्वान आ गए और आकर के जैसे आपकी बस्ते में आ गए और आकर के कह दिया कि महराज हम यहां कोई प्रोग्राम करना चाहते हैं कथा करना चाहते हैं चाई की दुकान पर बैठे अब चाई की दुकान पर तो सप्रकार के लोग ही बैठते हैं हाँ बड़े बुजरक बैठे मोजी थे एक बुझरस्य से पूछ लिया बाबा से इसे बाबा दीपरामजी से ही पूछ लिया बाबा यह यहां के लोग कैसे हैं अब आबा तू बाबा ही हैं बाबा ने पूछ लिया आ Smells आपके गाउं में कैसे लो लो पन्दीजी ने कह दिया मेरे गाउं के तो बड़े बेकार है कि भईा फिर तो हमारे गाउं के तो तुमारे गाउं उसे भी वेकार है अच्छा कि हाँ वो चुप चाप दूर जाकर के बैठ गया फिर यहां तो प्रोग्राम नहीं हो थोड़ी देर बाद एक दूसरा पंडित जी आगी उनका कि बाबा यहां पर कुछ प्रोग्राम करना चाहते हैं यहां कि गाउं के लोग कैसे हैं बाबा ने तो वही प्रसंद कर दिया कि भाईया तुम्हारे गाउं में लोग कैसे हैं उसने का बाबा मेरे गाउं के लोग तो बहुत अच्छे हैं तो भाईया यहां के तुम्हारे गाउं से भी अच्छे हैं अच्छा कि हाँ अब पहले वाला बाबा के पास आ करके कहला बाबा तु अभी तो कह रहा था कि यहां के तो बुरे लोग हैं कि भाईया गाउं कोई सा भी हो गाउं में सब लोग बाग ऐसे ही मिलते हैं तुझे तेरे गाउं के लोग बुरे लगते हैं तो दूसरे गाउं के कब अच्छे लगें जो व्यक्ति बुरा होता है उसको सारा संसार बुरा चाहिए इसलिए ऐसी बात नहीं है और फिर यह देरा यह तो धार्मिक नगरी यह तो अच्छे यह अच्छे लोगे हों कि अब प्रेमियों कि जैसे ही कि सामरे विहारी ने निविदन कर दिया मेरे पास प्रस्ताव है ज्यादा नहीं तो कुछ दो कि दुर्योधन बीच में बोल पड़ा कृष्णे कि आपके लिए चपन प्रकार के भोजन की व्यवस्ता बना रखी है आप अपना भोजन पाईएगा आपका प्रस्ताव सुन लिया मुझे मंजूर नहीं सामरे विहारी को हलका साख्रोध आ गया और सामरे विहारी ने कह दिया मुर्ख दुर्योधन अपनी मातासी वक्तनी चांधारी को अपने सव पर विलाप करने के लिए विवस मत कर इतना कहते ही तो दुर्योधन भी आग में पभूला होगी कर लगाए क्रेश्ट आज तुम्हारी जगे कोई और होता तो मैं जबान खिचवा लेता अच्छा और और क्या तो मैं बंधी बना लेता अच्छा तो मुझे बंधी बनाएगा जिसके लिए पलक पावड़े पिचा दिये पिश्म पिता मेंने गुरुद्रोणाचारी ने गुरुकृपाचारी कर दे को उसी समय पर सांवरे विहारी ने उस सभा में से वहीं पर शिंगासन का अत्याग क चला जाने लगे बंदी बनाओ मुझे और अपना विराठ स्वरूप दिखाया है जो ही विराठ स्वरूप दिखाया प्रभू का वो तेज जैसे ही दुर्धन पर और सभा के बीच में पड़ा सब की आके चका चौद हो गई और सामरे बिहारी देखते देखते सभा को पांधे हमारी घर चलो नहीं नहीं मैं यहां का भोजन की प्रभू जल्पान जो भी नहीं है यहां का मैं चल्पान ही जहन नहीं करूंगा मेरा भक्थ मेरा इंत्जार कर रहा है मैं तुँआ नहां जाउँगा बिदोब जी आसे तोड़ते हुए चलेगे और वहां पर फ्रेमियों विदुरानी जो थी सुबह के समयी विदुर जी से प्रस्ताव रख दिया था कह तो स्वामी आप उनको अपने घर पर निमंत्रन देना नाने के लिए अरे शुल्वा देवी तु पागल हो गई आज अस्तिनापुर्दुलन की तरह सज रहा है शपन प्रकार के भोजर बन रहे हैं इस चूटी सी जौपड़ी में तू उनको कहां बिठाएगी तेरे पास तो उनको बैठाने के लिए जगे भी नहीं है क्या खिलाएगी स्वामी मेरे पास संसार की बहुतिक चीजे तो नहीं है मेरे पास में प्रेम जो है मैं तो उस प्रेम को ही आरपन कर दूँगी है स्वामी आप निविदन तो करना उनसे आपका परिशेत होगा हाँ दिवी मुझे चाचा जी चाचा जी के यही परचे है अच्छा ठीक है तो विदरुजी आ गए थे सभामें जब आज प्रता लग गया कि सभाका त्याग कर दिया है और उसी समय दोडती दोडती घर भग रहे हैं कि मेरे घर पहुंचेंगे विहारी घर पहुंचेंगे और और आख भगवान का इसमन कर रहे हो सकता है आजाएं हो सकता है आजाएं और उनका कीर्तन चल रहा था विदुरानी रोरो करके भगवान को बुलामा दे रही है बनवारी रे जीने का साहरा तेरा नाम रे मुझे दुनिया वालों से क्या कारे बनवारी रे बनवारी रे बनवारी रे मुझे दुनिया वालों से क्या का मरे मुझे दुनिया वालों से क्या का मरे जोटी माया जोटी काया जोटा है जगसारा जोटी काया जोटा है जगसारा जोटा सास का आना जाना जोटी है ये माया जोटा सास का आना जाना जोटी है ये माया एक साचो तेरो ना मरे बने बाधी रे जीने का सहारा तेरा ना मरे मुझे दुनिया वालों से क्या का मरे क्या है रग में तेरे तेरे रंग गई मोहन छोड़ दिया जग सारा रंग में तेरे रंग गई मोहन छोड़ दिया जग सारा बन गई तेरे प्रेम की जोगन ले मन का इकतारा तो बन गई में प्रेम की जोगन ले कर मन इकतारा एक साचो तेरो ना अमरे बन वारी रे जिने का तारा तेरा ताम रे मुझे प्रिया वालों तेरा ताम रे झाल खुए करने डाइड तेर ताम परिया करें च्रियो्ग की जोटते हुए इस्मेम काने जी का पर ना23 तेरा बिर दी खुए कि तेरा डाइड जोगनेश मेमन लूटार थी उफ्र अ आट satisf mensen कर नगर्सरम के प्रश्मा उत्ट मैं ठाय में दिया बने नहां कर दो कर दो कर दो कаты बिहारी लाल की सब्सक्त कर दीन विदुर घ्रणी विचार कर रहे हैं कि प्रभू साइद हमारी घड़या जाए हमारी ए slip चलते चलते सौ्वरे भी हरी होडर जी के दिमार पर पहुँच रहे हैं दरवाजा वंद हैं बारसे आवाज दे रहे हैं उधर कीर्टन चल रहा है जाचा जी मैं कृष्ण में आपके द्वार पर खड़ा हुआ प्रीमियों भक्ति हो तो विदुर जैसी जहां पर भगवान को भी घंटों खड़ी रहना प्रणा जैसे ही आवाज दी कानों में आवाज पहुंची है विदुर और विदुरानी तोड़ते हुए द्वार पर आ ने खराओं पैरों में गिर्द्पड़े हैं साम्रे बिहारी ने उठाया लेकिन भाव में भूल गये इतना भी नहीं कैपाये एक बिहारी अंदर चलो साबरे तल्टी कोई कहना पड़ा चाचा जी अब भीतर चलें जोई भीतर पहुंची जाकर के बेठाया कहा चाचा जी मुझे भूक लग रही है विदुर जी सोचे पाप रभू वहाँ छपन प्रकार के बस जहां मान नहीं जहां प्रेम नहीं वहां मुझे भूक नहीं लगती है वाका तो मैं जल भी रहण नहीं करता चाचा जी आप जानते हो मैं तो प्रेम का भूका हूँ मैं तो भाव का भूका हूँ इसलिए तो कहा है कि दुरियोधन के मेवात्यागे दुरियोधन के मेवात्यागे साग विदुर घर खाई सबसे उची प्रेम सगाई जोटे फल सबरी के खाई जोटे फल सबरी के खाई बहु विदि स्वाद बनाई सबसे उची प्रेम सगाई अप्रेमियों जैसे ही विदुराने जी को लेकर के आई है केले और केले जैसे प्रभु को देने लगी भाव भूल गई छिलकों को तो भगवान को खेला रही है और गर को फेंकर हैं लेकिर प्रेमियों भगवान भी उस छिलके कोई फकड़कर के तुरुंत कोई विचार नहीं किसी प्रकार का कुछ कहना नहीं देखना नहीं और छिलकों कोई खाय जा है इसे ही कहते हैं प्रेम जहां खिलानेवाले को पता और खाने वाले को भी पता नहीं क्या कहा रहा हूं यही है वास्त्रिक प्रेम प्रेमके बश कि आगे अपैटे हैं भूजन कर लिया चाचा जी कि आपको तुस्प सब पता है उंद्ष्टों के लेकिन आप उसे भी निवेदन करूं और आपको भी आउसर मिले तो आप एक वार जरुर उनको शम्झा दिया है मैं तो समझा चुका अब प्रेमियो सांवरे भिहरी निया से बिदाली द्वार का अधिस चल दिये हैं और प्रेमियो समय भी था और कुछ समय भी था आज विदुर जी सोचने लगे कि कृष्ट ने मुझे भी एक काम दे करके गए हाँ इसलिए मैं भी एक उसर मैं भी दू उनको विदुर जी आसे चले हैं दृत्राष्ट के महल पर और जाकर के निविदन करनी लगी आजात सत्रो प्रतिया छेदाय तितेक्षितोर दुस्य विश्य हम तवागे साहान जो यत्र व्रकोदरोही स्वसनमर्शायात्वमलं भिभेशी मैं भी या तुम से निविदन कर रहा हूं यह आपके भाई के पुत्र है मेरी और से निविदन मानलो इनको जादा नहीं तो इनका पैत्री किस्सा थोड़ा ही दे दो लेकिन दे दो क्यों अन्य था आपको पशताप करना पड़ेगा बाप जनते हो सामरे भी हरी ने भी अब तुपक्ष पंड़ों का ले लिया है इसलिए भी उदर भीम है गदाधारी अर्जुन है धनूरधारी आप जरा सोचो यदि आपके पास में मानलो युद्ध होगा भाई भाईयों में लडाई होगी और यदि आपके पास में आप जरा विचार कर तो इसलिए मेरा निविदन है उनको उनका पैत्री किसा देए कि पाची ही काविदे दो गुजर के लिए बुजर भी सर करने के लिए जीवन यापन करने के लिए भया पाची ही काविदे दो गुजर के लिए जिससे संग्राम की घडिये टल जाएगी वर्ना एलान है बनसीवार है का ये भाई भाईयों में तलवार चल जाएगी मान लो भाईया विनती मेरी आज तुम भाई भाई को बैदी बना दोगे तुम खुनों की तो नदियासी बह जाएगी देख कर तेरी रुह काप जाएगी खुनों की तो नदियासी बह जाएगी देख कर तेरी रुह काप जाएगी रिस्ते ना ते ना कोई निभा पाएगा भाई भाई का दुश्मन ही बन जाएगा बाई भाई का दुश्मन बन जाएगा पाच ही गावी देदो बुजर के लिए जिस संग्राम की घड़ी तल जाएगी वर्ना एलान है बन सीवारे का ये भाई भाईयों में तल बारे तल जाएगी भाईया पांच गाव वही देदों के वल दुरियोधन बीच में बुल पड़ा दुरियोधन को जैसे पता लगा कि मेरे पिता को ये बाद्य कर रहा है कहा अरे इस कुटिल गासी पुत्र को किसने बुलाया है ये नमक तो खाता है हमारा और गीत गाता है उन फांड़ों का इसको मारो तो मत लेकिन धक्के दे करके बाहर निकाल दो कहा उससे पहले विदुर्जी ने सोचा कि इनके बुद्धी अब मर गई है इसलिए मैं ही इनका त्याग कर देता हूं और प्रेमियों विदुर्जी ने दुरुट है तब तक घर में आनंद है कि उनके जाने के बाद कहीं ऐसा है का मामलाई बगड़ गया हो कहियों के बेटे का आगमन सुब्हें तो कहीं पर बेटी के आगमन के बाद में घर में आनन्द ही आना पता नहीं कौन भाग्य साली है इसलिए कभी अपने आप पर गर्व नहीं करना चाहिए पता नहीं किसको किसके भाग्य से मिल रहा है बुजर के भाग से मिल रहा हो बीटी की भाग से मिल रहा हो आज कोर्व कत्या कर दिया विदुर जी चल दिये हैं और प्रेमियों अब तो कॉर्व और पांडों में बड़ा भारी वैमनश हो गया युद्ध की तैयारी हो गई है युद्ध की घोशना हो गई है सांवरे बिहारी के पास अर्जुन पहुंच गया और अर्जुन से पहले पहुंच गया है दुरियोधर शांवरे बिहारी सोई रहे थे जैसे इ तुम देख लिया आंके खुलते अर्जुन से कार्जुन तुम कब आए क्योंकि अर्जुन बैठा Taters पैरों की तरफ और दुर्यूधन बैठा Ch pare that tracking अर्जुन तुम कब आए त्हुं कि पहले मैं आया हूं अच्छा भी तुह आया है क्या quanto दो CPता है है। तसिर की तरफ अर्जुन तुम कब आए दुरियोधन के लगा पहले मैं आया हूं अच्छा भीया तू आया है क्या मुझी पता नहीं वो लोग क्या चाहिए आपको तो सब पता है युद्ध होगा आप हमारा और पांड़ों का तो पताओ तुम किसकी और रहोगे दुरियोधन सामवरे भीहरी ने अपनी माया फैल लए दुरियोधन देख भाईया एक तरफ तो मैं अकेला और एक तरफ मेरी अक्षवयनी सेना और मैं भी युद्ध नहीं करूंगा अब तुझे बता मैं चाहिए यानि मुझे चाहता है या मेरी सेना दुरियोधन ने सोचा इसको ले करके क्या करेंगे जब यह लड़े गई नहीं तो अब तो भाईया मुझे सेना दे दें के भाईया सेना दी अब तो दुरियोधन सेना मिलते ही अब तो प्रणाम करना भी भूल गया और चल दिया अर्जुन बैठा है अर्जुन ने भगवान के पैर पकर लिए कह मैं तो तेरा सार्थी रहूंगा मैं साथ ही नहीं मैं तो तेरा सार्थी बन करके रहूंगा और का ठीक है अर्जुन चलो भी और प्रेमियों रत में बिठाया और युद्धुक्षेत्र में ले गए हैं और जाकर के युद्धुक्षेत्र दिखाया देखो अर्जुन सामने जो अरत खड़ा हुआ है वह गुरु द्रोणाचारिय का है व ध्वजा लगई है वो ग्रफाचा चारिय का है सामने से तिसरा नमबर का जो अई मैं दो आधरे जैसे इन देखा गुरु द्रोणाचारिय को अब तो पूरे बच्पन की यो याद थी, वो हिर्द पटल पर आ गई, रत से नीचे उतर गया, और कहने लगा कंधिया, हे बिहारी, हे माधाओ, अब मैं युद्ध नहीं करूँगा, हर्जुन, तु पागल हो गया, क्यों नहीं करेगा युद्ध, हे बिहारी, सामने देखता हूँ, तो गुरु द्रोणाचारिये, जिनोंने मुझे हाथ पकड़ कर लिखना सिखाया, पढ़ना सिखाया, बान पकड़ना सिखाया, धनुष पकड़ना सिखाया, उधर देखता हूँ रत को, वो बिश्म पिता में, जिनोंने बच्पन में मुझे घोद मेखे, उनकी हत्या करूँगा, मैं उन पर बान चलाूँगा, मैं कैसा बापी रहूँगा, मैं हे बिहारी में युद्ध नहीं करूँगा, मुझे ख्षमा कर दो, रोरो करके जब मना करने लगा, मना करने लगा, तो सामरे बिहारी कहने लगे, अर्जुन ये युद्ध एक भाई-भाई का युद्ध नहीं है, ये युद्ध धर्म और अधर्म का, क्या तुम चाहते हो इस प्रत्वी पर अधर्म रहे, पाप हो, ये भाई-भाई का युद्ध नहीं है अत्याचार को इस प्रत्वी से मिठाना है अधरम को इसको मिठाना है और ये शरीर तो एक दिन सब को छोड़ना है सब की उम्र निश्चित है इसलिए अर्जुन उठो प्रेमिय वहीं पर प्रेटा का वो परम उपदेश दिया है और अर्जुन फिर खड़ा हो गया है युद्ध करने के लिए इन शे आत्ताईएं को मारने में कभी भी पाप नहीं लगता कौन पहला है आग लगाने वाला दूसरा विस देकर के किसी को मारने वाला यानि किसी को जहर देकर के मारने वाला हो ऐसा पापी हो आग लगाने वाला हो और तीसरा है हाथ में सस्तर के द्वारा किसी को काटने वाला मारने वाला हो चौथा है किसी का धन हड़पने वाला हो चौथा है किसी की जमीन को खाने व ऐसे पापियों को मारने में कोई और प्रेमियों ये सब आउग में दुरियोधन में मौझू थे अब virus में तरे यह सब आउगुन उसमें उपस्तित हैं दुरियोधन में यहेझा दो शह और प्रेमियों प्राभ्यसी श्वारग जित्वा मोग्षती महिं तस्मात उतिष्ट कॉंतेया युद्धाये कृतनीश्य उठो अर्जुन और युद्ध करू अब प्रेमियो गांदय उधनुष उठा लिया और प्रेमियो भगवान ने प्रिणा दे दी और प्रेमियो युद्ध प्रारम हो गया है पहले दिन का युद्ध वो युद्ध एक क्षित्र विशेश का नहीं भारत का युद्ध नहीं वो मा भारत का युद्ध हुआ है युद्ध जब चला प्रेमियों पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन, वीर, लास पर लास मिश्टी गई, कभी पांडव का पलना भारी, तो कभी कौर्वों का भारी, चलता रहा युद्ध और प्रेमियों, दस दिन, बारे दिन, बारी बारी से सेना नायकी बदलते गए, पहले रहे भिश्म पिता में है, दसवे दिन, क्योंकि नवे दिन ही बड़ा भारी युद्ध की घोश्ट ना थी, लेकिल लीला प्रभु ने दिखाई, अर्जुन के द्वारा ही भिश्म पिता में पर बानों पर बान चलकर के और भ प्रेमियों कौर्वों का शर्वनाश हो गया, से सांक बचे कुछ, जिनमें दुर्योधन है, दुर्योधन को भी भिश्मने, भिश्म, भीमने, खुड़ी कम करने हैं, गदा के प्रहार से, जंगा तूड़ दी है, वो भी मृत्यू का इंतजार कर रहा है, और प्रेमियों, लेकिन दुर्योधन का अप्रिय काम समझ करके और गुरु द्रोणाचारे का पुत्र हस्वस्ता, बदला लेने के लिए कैदी आर्जुन से, आज मैं उनका बदला लूँगा, पांडवों को जीवित नहीं छोडूँगा, पांडवों को मारने के लिए जब चल दिया है, य ने लीला करी, और प्रेमियों पांडवों को तो बियारी वहां से दूर लेवें, और सो रहे थे दुरुप्ति के पांच पुत्र, उन पांचों पुत्रों को सिर से, यानि सरीर से सिर को अलग कर दिया, कात दिया है, जैसे सिर काट करके और पहुंचा है, दुर्योधन के प उन पांड़ों को मारना चाहिए था द्रोपती को जब पता लगा तो द्रोपती रोती बिलक्ती अपने पुत्रों के लाज के पास आकर के बिलाप करने लगी माता सिशूना माता सिशूनाम निदनम शुतानाम निशम्य घोर ठाटा अरीता अप्यमाता एक माही बेटे की पीड़ा को समझ सकती है नहीं कहते हैं नहीं वंध्या भी जानाती गुर्वी प्रसव पीड़ना दिंदना का बाझ इस्तरे क्या जाने प्रसव की पीड़ा क्या होती है एक माह जो बालक को जनम देती है है भालता को जर्म लेती है जरा में धेने के लिए समय लेतीं है फिर बालक का जर्म होता है चोटे-से बड़ा जब बालक होता है कि दिन सोचते कम बिर अलान बढ़ा होगा कम बढ़ा होगा कम खेलेगा कम है खर को समहा अधियुख द्रोपती के रुधन को देखकर के और अर्जुन दौड़ करके आया रुपती को ध्यरिय बंगाया का द्रोपती जब तक उस अध्याई को मैं तेरे सामने नहीं लाकर दूँँ मेरा नाम नहीं चले अर्जुन यह से सामरे बिहारी के साथ में जैसे ही जा करके देखा तो पकल्या स्वस्थ को और तरह के बाद करके लेकर के आएं साबरी ब्यारी न तो कह दिया था कि सकental मार्दों लेकिन चानि ब्यारी जिसका अपराद किया है पहले उसके सामने दो ले जाओं का दोपती के सामने जैसे लेकर गए और दोपती। है श्वामी कि अप्सीख निवेदन करो है क्रों इसका गुरू का पूर को से दूसरी बात ब्रामध है इसलिए ये मारने योगी नहीं है पहले तो इसको मुक्त करो आज जैसे मैं रो रही हूं मेरे पुत्रों के लिए धन्या ऐसी मा को जिसके पांच-पांच पुत्रों का कतल हो गया है लेकिन फिर भी दूसरी माकी चिंता है क्योंकि एक मा ही दूसरी मा के चिंता समझ सकती आपकी गुरुमाताकृपी है रोई नहीं इसलिए मैं चाहते हूँ इसको मुख्त कर दो छोड़ दिया लेकिन फरी लेकिन दुष्ट अपनी दुष्टता फिर भी नहीं छोड़ा, यहां से तो चला गया, आगे जाकर के उसने, जैसे ही ब्रह्मास्त्र छोड़ दिया, ब्रह्मास्त्र छोड़ते ही तो, दोड़ करके जब ब्रह्मास्त्र आया है उधर, पांड़ों की और, अर्जुन का सामरे बिहारी से, ब्रह्मास्त्र का अर्जुन तुम भी प्रयोक करो, और अर्जुन ने भी ब्रह्मास्त्र छोड़ दिया, दो ब्रह्मास्त्र टकराने लगे, आखिरकार प्ले किसी सामा हुई, लेकिन दिसाब को मोड़ दिया, और किधर मोड़ा उस्वस्थने, उसने मोड़ या पांडवों को निर्पीज करने के लिए क्योंकि प्रेमिया अभिमन्य तो चक्रवियू में मारा गया था अर्जुन का पुत्र लेकिन उसकी पत्री जो उत्रा थी वो गर्भ होती थी गरभ में जो मालक पल रहा था उसको नश्ट करने के लिए जब ब्रह्मास्त्र मोडा उत्रा को जलन हुई कि स्वामी जलन हो रहिए है जलन हो रही है मुझे और रोती विलकती अपनी सासूमा के पास गई दानी सासूमा के पास गई कुंती के पास गई है और जाकर के प्रार्थना करी है द्रोपती के पास जाकर के निविदन किया कुंती के पास जाकर के निविदन किया और कहने लगी मा मेरी रक्षा करो अब प्रेमियो कुंती भी भगवान से प्रार्थना कर रही है क्रिष्णाय वासुदेवाय देवकी नंद नाय चे नंद गोप कुमाराय गोविंदाय नमो नमहौ नमें पंकज ना भाय नमें पंकज मालिने नमें पंकज ने त्राय ओ नमस्ते पंक जांगरे विहरी बस तुने हर विपति में साहिता करिये है हमारी इस विपति से भी हमें तुई बचा तेरा साथ मिल जाएं तो फिर और किसका साथ रहे हमें और किसी के साथ की चाहर नहीं है करो हमें साथ मिले तो तेरा साथ मिलें यह विहरी कित तीरा साथ है तो हमें क्या कमी है अंधिरों में भी मिल रही रोशनी के तेरा साथ है तो तेरा साथ है तो मुझे क्या कमी है अधिरों में भी मिल रही दोशनी है तेरा साथ है तो कर दो तो कर दो कर दो कर्वाव अबडने का सम्क्वाव पाद्ट कर्यों संigen कर्यों से наक ज़ता म हमें हम जन म ridiculously कर्यों में हम हम सब हम आप प। कर्यों से पो स्रुम्तिक रिलंपी कर्यों से तूटी है कस्ती तेजे है धारा मुझे सावरे बस तेरा सहारा बही जा रही है जीवन की धारा इसे पार करने की आसे जग रही है तेरा साथ है तो तेरा साथ है तो मुझे क्या कमीर है अधेरों में भी मिल रही जो तनी है तेरा साथ है तो तेरा साथ है तो हर मुश्किलों में संभाला है तुने काटो की पथे से पचाया है तुने स्वारत की रिष्थे स्वारत की दुनिया, स्वारत की रीते, स्वारत की दुनिया, प्रभू तेरी मईमा वही जा रही है, तेरा साथ है तो, तेरा साथ है तो, मुझे क्या कमी है, अन्धेरों में भी मिल रही ग्रोशनी है, तेरा साथ है तो, पुलिविन धावने विहारी लाले की, यह विहारी, यदि तेरा साथ मिल जाएं तो फिर अंधेरा नहीं, फिर तो जीवन में उजाला है, प्रेमिया द्रोपती ने, कुंती ने जो मांगा, वो शायद ही कोई मांगी, क्या मांगा उन्होंने? विपदय विपदय संतो होने सश्वत, यात्रता अत्र जगतो गुरू, भवतो दर्सनम यत्शाप, अपुनर भवतर्शनम ये विहारी, मैं तो यही चाते हूं मेरे जीवन में दुख आते रहे, मैं यही चाते हूं मुझे दुख देते रहना, क्योंकि विहारी जब दुख होता है, तो तू याद आता है, सुख में कोई याद नहीं आता है, इसलिए मैं तो तुमसे विपत्ति मांगती हूं, ये स सुदर्शन चक्र उस गर्ब के चारों और रक्षित कर रिया है इसलिए उस बालक का नाम आगे चल करके होगा परी रक्षित परी प्लस रक्षित परिक्षित जिसकी चारों और से पहले ही लोगों की भगवान रक्षा करते हैं बाद में जिसकी गर्ब में भगवान रक्षा क और प्रेमियों समय आने पर उत्रा के यहां पर वही परिक्षित जी महराज का जनम हुआ है अब प्रेमियों सांबरे बिहारी कै लगे अर्जौन भेम भयाओ अब में चला द्वारि का मन नहीं कर रा पूरा पांडव समाल पूरा परिवार खडा रहे जाने के लिए जैसे विदा मांगी उसी समय सामरे बिहारी ने विदन कर दिया अर्जुन आपको तो पता है आपके पिता में है कुरुक्षित्र में ही बाणों की सैयां पर पड़ी हुए है आओ भीया उन से भी अर्जुन को साथ में लेकर के स्वयम चले रत में प्रेमियों और चलते हुए बिश्म पिता में के पास पूंचे हां जैसे ही बिश्म पिता में को जाकर के देखा तो बाणों की सैयां पर पड़े हुए है बिश्म पिता में है सामरे बिहारी को देखते ही आखों से अस्वों की बर्शांत कर वेटी बर्शांत हो रही है गदगद हो गए और जैसे ही पहुंचे विहरी ने भी प्रणाम किया भिता में को पिता में कहने लगी वाव भी हरी तुने खूब दुरगती करी है लेकिन ठीक है तुने एक तो अच्छा कर दिया वैसे सरीर पर ऐसी सरी पर ऐसी कौन सी जगे जिस पर मिरे बान नहीं लग रहा है हर जगे पर बान तक्या भी बान का है तो हाथ और टिके हुए वहां पर भी बान है तुप पेरों पर भी जहां क्योंकि प्रिड़ा हो रही है खुन रिस रहाए जगे-जगे से वा विहारी लेकिन फिर भी तुने इस वानी को तो सलामत रख दिया मैं तुरे हाथ तो नहीं चोड़ सकता लेकिन इस सुपाणी से तो तुझे प्रणाम कर सकता हूं है जान तक मुझे ग्यात है फिर मुझे यह बनों की सईया क्यों मिली कर नहीं के लगे चाज पिता महें सच है आपने पाप तो नहीं किया लेकिन आपने पाप को होते हुए तो दिखा याद करो वो सभा जिस सभा में द्रोप्ति की जत लूटी जा रही थी क्या आप उस सभा में नहीं थे आप ने गर्दन जुका ली और द्रोप्ति बिलक बिलक करके कह रही थी यह काईरों की सभा है आपकी तरब भी देखा था पिताम है नजर जुकाने से किसी पाप को नजर अंदाज नहीं किया जा सकता आप यदि समर्थ हैं तो उसका सामना करो उस पापी का और सम ठीक है भी हरी मुझे पता है क्योंकि उस समय पर मैं उन दुष्टों का अन खा रहा था इसलिए मेरा मन उसी प्रकार का हो गया आज मुझे चपन दिन हो गये हैं भोजन पाई इसलिए वो सारा विकार नस्ट हो गया है अब तो मुझे पर कृपा करो मुझे पता था आप जरूर मिलोगी युदिष्टर जी कहन लगे बिहारी ये पिता में क्या कह रहे हैं कि आप जरूर मिलोगे इन्हें कैसे पता है तो सामरे बिहारी कहन लगे हाँ युदिष्टर इन्हें पता है कि मैं जरूर मिलूँगा अच्छा तो बिश्म पिता में स्वया में कहन लगे ये युदिश्टर, जब युद्ध को चलते हुए आठ दिन, नौ दिन हो गए, ये उस समय की बात है, बिहारी जी ने तो उस समय मुझे बचन दे दिया था, आने के लिए कव? युद्ध चलते हुए जब आठ दिन हो गए, नौ दिन था, दुर्योधन मेरे पास आकर के कहने नौ दिन हो गए, एक भी पांडव को आपने नहीं मारा, क्या युद्ध कर रहे हो? मैं आवेश में आ गया, क्रोध में आ गया, मैंने कहा, दुर्योधन, साइंकाल के समय तुमारी पत्नी को आसिरवाद लेने के लिए भेजना, उसको आसिरवाद दूँगा, और फिर कल का समय हुआ, रात्री का समय, संध्याक इबाद का समय था, सामरे बिहारी ने लीला रची और दुर्योधन की पत्नी भानुमती के पास पहुशे, भानुमती जैसे ही जाने वाली थी, आसिरवाद लेने के लिए पिता में के पास, का भानुमती कहा जा रही हो, कि पिता में से आसिरवाद लेने के लिए अरे हम तो आए हैं हमारा भी तो स्वागत सत्कार करो पिता में तो घर के यह आज नहीं तो कर ले ले ना और प्रेमियो भानुमती को रोक दिया दूसरे रूप से सावरे बिहारी पहुंच गए द्रोपती के पास और द्रोपती से जाकर के का द्रो द्रोपती को भेद दिया है जोई द्रोपती ने जाकर के प्रणाम करी पिता में को प्रणाम सामरे बिहारी द्वार पर खड़िया पिता में ने आसिरवाद दे दिया अखंड सोभाग्यवती भवह जो आसिरवाद मिलना था दुर्योधन की पत्ली को वो मिल गया द्रोपत को द्रोपति केने लगी पिता में आसिरवाद तो फली भूत होगा कि देवी तुम कौन कि मैं द्रोपति तो मैंने तो भनुमति को बुलाया था लेकिन द्रोपति तुम आके ली तो यहां नहीं आ सकती कोईन कोई तुमारे शाहत होगे पिश्म पिता में खड़े हो गए और द्वार पर जाकर के देखा तो सामरी बिहारी खड़े है सामरी बिहारी से हाथ जुड़ करके कहने के बिहारी आज जैसे बिना बुलाए मेरे द् बहुत नजुदीक हो उस समय पर मैं यही प्रार्थना करूं आप बिना बुलाए जरूर आना बस मेरी यही प्रार्थना है है युदिश्टर है अर्जुन आज उसी प्रण को पूरा करने के लिए भिहारी आज मेरे मृत्यू के समय पर उपस्तित हुए है मुझे विश्व ठीक है लेकिन मैं एक प्रार्थना करूं एक निवेदन करूं है यही जो युद्ध मैंने देखा है ऐसा युद्ध ना हुआ और ना हो किस प्रकार से भाईयों का युद्ध बतिजों का युद्ध चाचा ताउ का युद्ध मामा हुआ का युद्ध है मामा हुआ के भाई लिए आपस में युद्ध देखा है परिवार का परिवार के साथ है अदि अ महा भारत सायुध ना हो ना हो अन्याय की कोई बात चले हम होले उनके साथ करे जो क्रिष्ण की जैसी बात अहां भारत सायुध ना हो चले हम होले उनके साथ करे जो क्रिष्ण की जैसी बात धरम है गीता का उपदे महा भारत है सांति संदे महा भारत सायुध ना हो ना हो अन्याय की कोई बात चले हम होले उनके के साथ करे जो क्रिष्ण की जैसी बात क्रिष्ण की जैसी बात चले बात प्रुट ना हो जैसी बात प्रुट जैसी बात प्रुट अब बस यह सांसों की कड़ी तूटना चाह रहे हैं क्योंकि आप जो स्वांस देते हो किसी को वह भी गिन करके देते हो व्यक्ति उससे ना ज्यादा ले सकता ना एक कम ले सकता है इसलिए भी आरी अब मैं बिदालू लेकिन इन सांसारिक लोगों को एक संदेश देदू ये दुनिया के लोग जो है उनके लिए एक संदेश देदू है के शव जाता हुआ अव्यक्ति यही कहता है अपनी अंतरात्मा के माध्यम से लोग अपना जहां दुनिया वालो जहान कहते हैं इस धरा को इस धरा को लो ही आओ अब तु हम छूड़ करके इसको जा रहे हैं लोग अपना जहां दुनिया वालो हम इस दुनिया को छोड़ चले जो रिस्ते नाती जोड़े थे वो रिस्ते सारे तोड़ चले लोग अपना जहां दुनिया वालो कुछ सुक के सपने देख चले कुछ दुख के सद में जेल चले तकदीर की अंधी गर्दिस ने जो खेल खिलाए वो खेल चले लोग अपना जहां दुनिया वालो हम इस दुनिया को छोड़ चले अरची जिल तुमें लोटा दी हैं भाई आओ अब देख लो हमारे पास कुछ नहीं है जो यहां की चीज थी वो सब यहीं पर हमने आपको दी दी हैं हर चीज तुमें लोटा दी हैं हम लेके नहीं कुछ साथ चले हम लेके नहीं कुछ साथ चले फिर दोसन देना जगवालो हमें देख लो खाली हाथ चले हमें देख लो खाली हाथ चले लोग अपना जहाँ दुनिया लोग यह राह अकेले कटती हैं और यात्राएं तो मिल जुल करके कर लेते हैं लेकिन वो अंत्यम यात्रा तो प्राणी को अकेले को ही पढ़ती हैं और में तो कोईन कोई साथी हो जाता है यह राह अकेले कटती हैं यहां साथन कोई यार चले यहां साथन कोई यार चले उस पार तो जाने क्या पाई इस पार तो सब कुछ हार चले इस पार तो सब कुछ हार चले लोग अपना जहां दुनिया वलो हम इस दुनिया को छोड़ चले हम इस दुनिया को छोड़ चले अब यह सांसों के कड़ी तूट नहीं है प्रभू बस तेरा दर्शन मुझे होता रहे जब भी कोई जनम मिले अगला या तो तेरा भक्त बनू प्रभू या कोई पसुपक्सी भी बनू तो तेरे आस्त्रे स्थल पर कहीं कहीं मेरा गुजारा हो यही मेरी प्यारत्रा है साश की सांसों का क्या भरोसा सांसों का क्या भरोसा रुकि जाए चलते चलते सांसों का क्या भरोसा सांसों का क्या भरोसा सांसों का क्या भरोसा रुक जाए चलते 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 सांसों का क्या भरोसा रुक जाए चलते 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 रुक जाए चलते चलते सांसों का क्या भरोसा रुक जाए चलते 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 जीवन है चार दिन का दो दिन की है जवानी जीवन है चार दिन का दो दिन की है जवानी दो दिन की है जवानी जब आई गाबुढ़ापा ठक जाए चलते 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 सांसों का क्या भरोसा स्वासों का क्या भरोसा रुक जाए चलते चलते ज़ते चलते चलते कि अब तक किया क्या तूने अब थो हरी शुर्ण अब तो किया न तूने अब तो हरी सुमर ले कह रही है जिन्दगी की ये शा में ढलते ढलते सासों का क्या वरोसा रुक जाए चलते चलते स्वासों का वरोसा स्वासों का वरोसा रुक जाए चलते चलते स्वासों का वरोसा बुले मिंदावन विहारी लाले की प्रेमिय उत्तरण उत्तरण का समय आया और बिश्μα पिता में ने भगवान को अपना जैसे सब कुछ समर्पन कर दिया उनका दिव्य पुंज जो है भगवान में जा करके और समा गया है और बेमियो विश्म पिता मेह का जब दिवे पुन्ज समाया सामरे बिहारी यहां से पिदा लेकर के और अब ध्वारिका की प्रस्थान कर रहा आगे की गथा प्रारम होगी उससे पुर्व आप सभी के लिए यजमान की तरप से ही परिवार के जनों की और से ही चा वी चाय का अनंद लेंगे थोड़ा सा विराम यहीं परवानी को थोड़ा सा विराम और जैस्री राधिर जैस्री श्याम झाल झाल अरे कानन से मैं रो है जाएगो फूराम भजन नहीं सुन पाएगो अरे कानन से मैं रो है जाएगो तूराम भजन नहीं करवाएगो अरे थोडो दिल में तारा दिल में धीरत जारी अरे धार मत नाले बात भुडा पाती मत नाले बात भुडा पाती मत नाले बात भुडा पाती बोलो भगवान की और ये जो बाहर बाहर भी मेरे पिता तुल्य बुजर्ग जो बैठे हुए हैं पांडाल में जगें काफी हैं इसलिए आप बाहर बैठे हुए हैं जो भी अंदर आजाएं और कथा करस्पान करें जजैस्री राद है जजैस्री शाम मुली राघविंद्र शरकार की आशुथूश भगवान की जै दोनो का कि प्रेंच देख लो स्री राद है राद है यावज कुकार है रहले नहीं आले नहीं आ ग्रुम्त नहीं गुरुरम्त गुरुण विश्ण हुं गुरुड़रेव महेश्वार गुरुसाख्ब्साथ प्रूम्त मैं स्री गुर्वे नम्हा राध है मेरी स्वामिनी मैं राध है तिरु राध है जनम जनम मुहिदी जीए स्री भ्रिंदावन को वाँ चभी भक्त जन सुरुता लू भगवान की रसीली कथाएं जिग्यासु सुरुता सुन रहे हो मध्यान के बाद की कथा मैं प्रवेश करें जो भी माता बहन बुजिल गई हुआ अपने हरेलु कारिये से लिबरित हो गई हो जहां तक मायके मध्यम से आवाज पोंच रही हो भक्त जन कथा के रसीली चरित्रों को सुनने के लिए कथा पांडाल में पधारें क्रिष्णम एव भगवति मना हो वाक द्रश्टी भी व्रति भी आत्मा न्यात्मानम्मा विश्या प्रेमियों यह पावन चरित्र सुक्देव जी महाराज राव्जा परिक्षित को सुना रहे हो महावारत का ये दिशंप्रन हुआ परिक्षित जी महाराज का जनम हो गया है द्वारकादीस द्वारकापुरी को प्रस्थान कर चुके हां युदिश्टर ने असुमेग भी यगित किये हां और विदुर जी महाराज तीर्थी आत्राओं पर ब्रह्मन कर रहे हैं किती आत्राओं प्रप्रमन करते करते और केदार ना तो गभी वद्रिन तो गभी उत्राखंड की धर्ती पर व उपावन तीर्थों का जामन कर रहे थे और तीर्थी आत्रा करते हुए वापिस लौटते हूए आरे थे यमुना का थट है रमनरीती का वो परिक्षेत्र है उस रमनरीती की परिक्षेत्र में उनका मिलन हो गया एक संथ से और वो परमसंथ है उद्धाउजी महाराज उद्धव जी से जब उनका मिलन हुआ तो प्रेमियों संत तो दो मिले हैं लेकिन विद्वानों की लेखनी ने किस प्रकाल से उनको व्यक्त किया है कि चार मिले चौंसट खिले मिले तो दो संत है और बताए हैं कि चार मिल रहे हैं कि चार मिले चौंसट खिले बीस रहे कर जोड़ हरी जन से हरी जन मिले तो भी असी साथ करोड़ चार मिले यानि दो हाथ इधर से और दो उधर से तो चार हो गएं चार मिले चौंसट खिले बाती D outreach प्रसन हा तो प्रती सुधर से चोंसट हो और हरी जन हरी कहते हैं भगवान को जन कहते हैं लोग भगवान का भक्त लगवान के भट से भक्त मिला तो बीसे infusion सात करोड़ केते हैं कि एक सरीर में साड़े तीन करोड रॉम होते हैं इसलिए दोनों सरीर में कितने होगे साड़े तीन और साड़े तीन साथ तो बिहसे दोनों तरफ से साथ करोड रॉम जो है वो खिल उठियाने रॉम रॉम खिल गया है दोनों मिलें और प्रेमियों पिद्धों से वड़े भाव से विदुरजी का स्वागत किश्च और विदुरजी ने ऑधो जी सब्स हाँ विदुर्जी आपतित यात्राओं पर रहे हैं वुद्धों जी कहने लगें यहां पीछिसे सारा महावारत का चरीत्र उध्धवजी ने विदुर जी को सुना दिया विदुर जी को बड़ा दुख हुआ अपने परिवार का ख्षय देख करके सुन करके किस प्रकार से पांडवों का पांडवों पर जो अत्याचार हुआ उसका भी वर्णन किया कौर्वों का पतन वो सारा समाचार उध्धवजी महाराज ने विदुजी को समना दिया है थोड़ी देर के लिए दो बड़ा दुख हुआ हकों से अस्रू पात भी हुआ लेकिन प्रेमियों वुद्धौ जी महाराज ने उनको वो परमघ्ञान दिया जो उध्धौ जी को परमघ्ञान मिला था भगवान सामरे भी हरी से लेकिन वुद्धौ लेकिन विदूर अब तुम यहाँ से आगे चल करके सारा चरित्र जब सुनाया आगे आपको परम ज्यान देंगे गंगा घाट हरिद्वार पर आपको मिलेंगे मैत्रियं मुनी और प्रेमियों यहां से विदुर जी उध्धाउजी से प्रण विदाले करके और आगे चले हां तो रमन रेती से आगे उधर वापिस पुने आगे वड़ गहें और हरिद्वार में मैत्रे मुनी से मिलन हुआ अहो महीय सोरे जन्तो जीविता साय याभवन भीमा पवर जितम पिंडाओ दत्ते ग्रिहं पालवत हो विदुर्जी से भी परम ज्यान लेकर के और विदुर्जी महाराजी आसे चलें विचार किया कि मुझे अब अपनी जनम भूमी पर चलनों चीए बहुत समय हो गया तो विदुर्जी महाराज अपनी जनम भूमी की और चल दीर है चलते चलते और आज इंद्र प्रस्त में पहुंच रहे हो अस्तिनापुर का वो परिक्षित्र गौर्वों का तो पतन हो गया जैसे ही सायंकाल के समय पर पहुंचे है तो युदिष्ट्र भी महरजुन ने बड़ी अगवानी करी है अपने खोए होए चाचा से आज जब मिले हां तो सभी अस्तुरू पात कर रहे हैं तीर्थ यात्रां से आई हां तो उनको पहले प्रणाम कर रहे हो प्रणाम करके और चाचा जी आप तीर्थ यात्राओं का वर्म सुना वहां आप कहां कहां गए हो आप तो मत्रापुरी भी गए होंगे द्वारिका भी गए होंगे अब तो किदारनाथ वी घए होंगे प्रेमियो Kath DR. में उन्होंने सारा चरीत्र सुना दिया क Repl. कथा संकेत देती ती हावे मानव के लिए करें तीर थ्यात्राओं में busy before जाके आजाते हैं तीर्थियात्राओं में जाने का प्रतिफल क्या है क्या तू लेकर के जाएं और क्या लेकर क्या तीर्थियात्रा कब शार्थक है है सबसे पहला तो अपना जो रिण है उसको चुका करके जाएं भौतिक रिण नहीं आध्यात्मिक रिण, माता-पिता का रिण, गुरू रिण और इसी रिण, ये रिण चुके हैं, क्या आपने भली भाती माता-पिता की सेवा कर ली, आप तीर्थी आत्राओं पर जा रहे हैं, कई मौज मस्ते के साब से भी आजगल तीर्थी आत्राओं पर चले जाते हैं, इस बड़ी बड़ी गड़िया उस त्रासदी में माचिस की दिप्वी की तरह बे गई हज्जारों होटल ऐसे तबा हो गए और लाखों की संख्या में लोग लगों के घर बरवाद हो गए केवल भगवान स्यूं का वो मंदिर बचा था से शंक नहीं तुत्रा ही रही होई यह तीर्थों का क्योंकि तीर्थों पर आजकल अनाचार भी गलत कारिये भी वहाँ पर होने लगए हैं इसलिए भी तीर्थों की महत्ता हो गई है तीर्थ यात्रां पर लोग जाएं तो सबस से तूटियां बना रहे हैं और पड़े हुए हैं और खुद अपने बच्चों का जनम दिन होटलों में मना रहे हैं दिकार हैं ऐसी संतान पर ऐसी संतान भगवान किसी को ना दे उनका अर्थक तभी है माता पिता से बार बार कई कई गटनाई देखने को मिलती आखों देखा हल है बहुत निकटस्त से देखा है मैंने चार चार पुत्रें चार चार सर्विस में अच्छी पोस्ट पर फर्ष्ट ग्रेड के सर्विस करने वाले हैं मापाप अलग पड़े हो यह है क्यों इस समय की बड़ी विडम बना है लगों में दिखावा ज्यादा है धर्म में भी दिखावा फिर्थों में भी दिखावा इसलिए तीर सी आत्रा करो लेकिन समय पर करो फिर्दय में दया रखो भाव रखो किस के प्रति इंसान के प्रति कहते हैं कि जो आदमी इसलिए कथा संकेत देती है मनुष्य मात्रे को विदुरुजी महराज जैसी आए यह दिश्टर ने प्रिनाम करके जब पूछा संक्षित में सुना दिया लोग क्या करते हैं तीर्थी आत्राओं का वर्णन बड़े 5 दिन 8 दिन तक गीत गाते रहते हैं लोगों से यही कहते हैं हम वहां जाया है हम वहां गए तीन धामतों में तीन बार जाया है लेकिन फेमियों कथा संके देती है कि आदमी को पुल्ण करके भूल जाना चाहिए पाप याद रखना चाहिए पुल्ण का धिंडोरा पीटोगे तो घमन डायेगा लेकिन लोग पुल्ण को तो गीत गाते हैं हर पाप को करके भूल जाते हैं लेकिन पाप को याद करना चाहिए रोज सोचे कि मुझसे गलती हुई है उसके लिए बार बार सोचे तो जीवन में पाप दुबारा होने की संभावना कम रहती है इसलिए व्यक्ति को बार बार अपने पाप को याद करते हैं चाहिए कि मुझसे क्या भूल हो रही है मुझसे क्या गलती है यह नहीं बस जो पुल्ण कर दिया किसी को दान भी दे दिया तो दान कई लोग कहते हैं मरायज कोई सामुई काम होता है पांच व्यक्तियों को निमित बना दिया कि पांच व्यक्ति अद्यक्ष को सद्यक्ष जो भी है यही समालेंगे गाव में यग्य होगा या कुछ भी होगा लेकिन दान दाता जो होते हैं उसको दान दे करके भूल जाना चाहिए क्योंकि कोई भी व्यक्ति हेरा फेरी करता ह है उसको एक हेरा फेरी करने के लिए दस जग जूंट का काम करना पड़ेगा इसलिए उसकी वो जाने हमें तो यह हमने दान दे दिया भगवान के निमित आगे करने वाले जाने कि यह व्यक्ति का सभाव होना चाहिए पिदुर जी महाराज बड़ी धर्मात्मा है कि युदिष्टर जी से मिलकर के अजुन भीम से मिलकर के का भी आओ अब मैं मेरे भाई से की तो मिलूं दृत्राष्ट्र से कि बहुत समय हो गया है उसको बड़ा घमंड था मेरे सौ वेटी है कई यह को घमंड जाता है मेरे पांच बिटें किसी के यह पांच है इसको तो नहीं सो वालों का ही कोई हिसाब नहीं है आज यह दिश्टर से विदा लेकर के उधर चले महल में दृत्राष्ट्र के पास में जाकर के गांधारी को दृत्राष्ट्र को वड़े भाईयों को प्रणाम किया है कि का भी यह और तो कुछ है तुझे घमंड था तेरे पित्रों पर राजपाट पर इतना बड़ा राजपाट क्या हुआ का था ना अब तेरे पास में क्यों पश्चा था पर और कुछ नहीं है कुछ नहीं बचा हां भी रहा सही हाँ लेकिन ये बता तेरे ये भाई के बेटे जो है हरजुन भी तेरी सिवा कैसे कर रहे है करे यह तो अंगीर एसे सिवा कर रहे है आज मेरी खुद की औलाद होती तो वो भी मेरी सिवा नहीं है लेकिन दिकार है तेरा इनकी सेवा लेने का क्यों कुत्तों कासा जीवन जी रहा है तुने इनके साथ में क्या कमी छोड़ी थी तुने जहर के लड़ू खिला दिये लाग के भावन में आग लगवा दी भरी सभा के बीच में तेरी ही पुत्र वदू को तुने बेज्जती कर दिया और आज इनिक टुकड़ों पर पलकर के कुत्तों कासा जीवन जीवन जीवा अब क्या करूं कहां जाओं करी तेरती आत्रहों पर निकल जा छोड़ दे अब अब क्या बचा है अब तो भगवान का भजन कर कि भाईया कहां तीर्थों में जाओं मैं तो अन्धा हूं क कि भगवान को बजने के लिए भगवान को देखने के लिए इन भौतिक आखों की जरुत नहीं है क्योंकि आप भी जानते हो जब कभी हम मंदीर में जाते हैं तो मंदीर में जैसे भगवान के सामने आप बैठोगे और भगवान का ध्यान करोगे तो यह आके तो सबसे पहले बन्द होगी आपके जैसे भगवान के सामने हां जुड़ेंगे तो आंक पलक तो पेले बंद होगी तो फिर भगवान को कैसे दिखोगी भगवान को देखने के लिए अपनी हिद्रे की आँखे और हिर्दर की आखो को कहते हैं प्रज्याचक्षु यानि ज्ञान के नेत्र इ आज प्रेमियों जो जीवन पर दृत्राश्ट्र अंधा था उसके ज्ञान के नेत्र खोल दिये विदुर जी वो है शंत एक संत के माध्यम से उसके प्रग्या चक्चु खुल गए रात भर का सब्सक्राइब चला और आधी रात बीती और ब्रह्ममुर्थ का समय नल्दीक था और तीर थी आत्राओं पर बिना बोले ही दृत्राश्ट और गंधारी निकल पड़े हैं उनके पीछे से विदुर जी भी तीर थी आत्राओं पर गए सुबह हो गई युदिश्ट जी महराज का नियम था रोज अपने ताव और ताई को जाकर कि प्रणाम करते हैं सुबह मुर्थ में उठते हैं कई लोग करते हैं हम करते हैं भी आव जल्दी उठा करो आज मही आए कल सीचने आई थोड़ी लेट आई कि अधिनों बजे क्या सपास आई हमने कर दिया में आया अब कल सीचने आई हो कि महराज टाइम यह नहीं मिला मैंने का कितने बजी उठती हो पुटी दो जल्दी थी अच्छा कई लोग कतने जल्दी उठते हैं एक सजन से का मैंने प्र जल्दी उठा करका मेरा बहुत जल् जालना लाठास करके भी इस तरों पर फिर उठने का क्या सकता wären मैम अे सब्सक्रान में अब बढ़ती हो तो और मी पहले ऑफर बी उठती हो तो 4 बचंग आदे गंटे पेले वी उठता की तो आपका जो निट्टाversion मिल गया हाफ को रोज का कथा और और अलग मैं कोई का भ बढ़ाया है इसलिए ब्रह्मुर्त में कल सीचे मैंने कल कथा में आज सुवे जो माताइं आई उन से भी कहा था लेकिन पुर्सवर्ग बहुत कम दिखाई दिया परिवार जन बहुत बढ़ा है बताया था कि दोशो आदमी परिवार में लेकिन दस आदमियों ने भी परिक्रमा नहीं भी पुर्शों को भी परिक्रमा इसे थोड़ी भक्ति के वल माताइं करती रहें हम तो मोज करें क्यों हमारी नीद खराब करें है पुलशों को भी आकर कर भगवान के मंदित के सामने क्योंकि प्रेमियों जहां भागवत कथा होतीए वहां पर भगवान फार्शा नीआते रहता है भगवान वहां पर उप्स्थिप होई हुब पूरे तेर्थ आ पुर्षों को भी आना चाहिए माताव को परिक्रमा देनी चाहिए कई तो परिक्रमा के हम चार देली महराज कि जैसे बहुत ज़्यादा देदी हो हां एक सो आठ नहीं देते हैं तो कमस्काव 152 किस देदो लेकिन परिक्रमा में वैसे यहां तो मौका नहीं मिलाओगा किसी को बात करने का क्योंकि भगवान के किर्तन की धुन चलती रहती है मैं फुल आवाज में पहले ही करवा देता हूं किर्तन चलता रहता है तो वही धुन का भजन करें या फिर किर्तन करते रहें और चलती रहें परिक्रमा में तभी परिक्रमा सार्थक है नहीं तो कव्वा भी रोज मत्वरा ब्रंदावन घूम के आता है उसका भ्रह्मन परिक्रमन नहीं है या यह कहीं तो तीर्थी आत्राओं का भ्रह्मन नहीं है अब प्रेमियो विदुर जी महराज तीर्थी आत्रों पर वापीश चले गए युदिश्टर ने प्रणाम जाकर के किया प्रणाम किसको गरे जैसे ही नियम होता जिसे कई उठते ही धर्ती को प्रणाम करते हैं तो उन्होंने उनकी जो इस्थली है उसी को प्रणाम करके संजय से पूछा ताउताई नहीं है संजय मेरे ताउताई कहाँ है संजय ने कहा कि हराज मुझे तो पता नहीं मैं सुग उठाउ उससे पहले यह चले गए लेकिन हां मुझे इतना पता है कि सारी राध वर सतसन चलात अच्छा ये दिश्टर जान गए कि मेरे दाउताई छोड़ गए रोने लग गए कि मेरी सेवा में कोई कमी रह गई हो ओसी समय प्रेमियो नाराजी का अगमन हो गया नाराजी के सामने पूरी व्यथा को सुना दिया नाराजी ने का भीया बिदुर जी तो आये थे महाराज धृत्राष्ट के और गांधारी के प्रग्याचक्षू खोलने के लिए और मैं तुम्हारे खोलने के लिए आया हूँ आगे खोर कल्यूग आने वाला है इसलिए अब तुम भी अपना रस्ता चैन कर लो देख लो नाराजी तो कह करके चले गए समझने वाले समझ गया है युदिश्टर समझ गया और प्रेमियो एक संकेत दे दिया कि भीया कोई किसी का नहीं है शच बुचो तो लेकिन कहते सब हैं लेकिन इसको स्वेकार्व करने वाले बहुत कर जानते सब हैं सब ज्यानी है कोई बड़ा बुज्र कोई भी अधी ऐसा बिदा हो जाता है समसान गाट पर बड़ी बाते करेंगे देखो अब यह गया कुछ नहीं रखा है कुछ नहीं रखा है और जैसे घर आएंगे और फिर बस जैसे सब कुछ यहीं रखा है को ग्यान को वहीं पर छोड़ करके आ जाते हैं इसलिए का है कि साथ ही है मित्र गंग के जल बिंदू पान तक साथ है मित्र गंग के जल बिंदू पान तक अरधांगी ने बढ़े की के वल हो मकान तक परिवार के सब लोग चलेंगे के वल हो शम्शान तक बेटा भी हक निभाईगा तो अगनी दान तक इससे तो आगे इससे तो आगे भजन ही है साथी हरी के भजन बिन अकेला रहेगा प्रेमने दो दिन का मेला रहेगा कायम नगरे का जमेला रहेगा इसिलिए कहां है कि क्या लेके आया बंदे कि तु क्या लेके जाएगा, तु क्या लेके जाएगा, दो दिन की जिन्दगी है, दो दिन का मेला, तिन पे है. क्या लेके आयावन्ने, क्या लेके जाएगा, क्या लेके जाएगा, दो दिन की जिन्दगी है, दो दिन का मेला. क्या लेकर लेके जाएगा, दो दिन दो, चु क्या लेके जाएगा, आप मेला, दो दो, दो दो, दो दो, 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 दो. कर दो कर दो कि इस जगत सराई में मुसाफिर रहना दो दिन का इस जगत कराई में मुसाफिर रहना दो दिन का फिर विर्था करे गुमान मुरक इसन और योवन का नई है भरोसा प्यारे पल एक छेन का दो दिन की जिन भी है दो दिन का मेला थाँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो वो कहा गए नर आज तीन वर धरती को लणिया वो कहा गये नर आज तीन बार धर्ती को लणिया रण में पड़ती धाक कोई नहीं सामी बोलनिया अर रण में पड़ती धाक नहीं कोई सामी बोलनिया रे एड़ा एड़ा यू था गया कैयारे अकेला कैयारे अकेला क्या लेके जाएगा दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला क्या दो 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 का मेला डाएगा कर दो की जाएगा कर दो कर दो नई किन सका कोई ये माया गिनी गिनाई है नई किन सका कोई ये माया गिनी गिनाई है आर कड़ की नीवानी ची रह गई चिनी चनाई रे ये गड़ की नीवानी ची रह गई चिनी चिनाई रे संग ना चले माया का एक धेला का एक धेला दो दिन की जिन्दगी है दो दिन की मेला वाले की आया बंदी चाले के जाएगा दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला बोले बंदा बने विहारी लाल की आशुतोष भगवान की जै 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 जा जो जो जै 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 जो जै जो जो अगय ईला ओक प्रेमिय ओका इडस्त्तीजी महराज को कि डिश्टिटंग का दर्शन होने लगा कल्यूंग का दर्शन अपसगुंउनने लगे याडश्त्तीजी सोचने लगे कि मैं कल सुबैसे देख रहा हूं अप्षगुन होने लगे यह दिश्टी जी सोचने लगे कि मैं कल सुवैसे देख रहा हूँ मुझे अप्षगुन हो रहे हैं जो आपवित्र पशु है मेरी दाईयों और से निकल रहे हो पवित्र पशु मेरी बाईयों और से निकल रहे है कल मैंने सियारनी को भी देखा जो ब्रह्म मुर्थ में रो रही थी क्या होने वाला है उसी समय पर भीम को बुलाया भीम से भीका भीया भीम सामरे बिहारी के साथ गई हुए अरजुन को साथ मेने बीत गई अरजुन अभी लोट करके नहीं आया है प्रेमियो जब याद कर रहे थे उसी समय पर देखा तो अरजुन दूर से ही रोता रोता बिलगता हुआ आ रहा था जैसे ही अरजुन आ करके भीया भीया के करके युद्धिष्ट जी के पैरों में गिर फड़ा युदिश्टर जी कहने लगे अर्जुन क्या बात है अरे भिया हमारे मामा मामी सब कुशल तो है सामरी बिहारी दव भिया सब कुशल तो है वहां की कुशलता तो सुनाओ अर्जुन कहने लगा भिया जिनकी कुशलता तुम पूछ रहे हो उनकी क्या कुशलता सुनाओ अरे उस पिहारी ने तो हमारा मामा का पुत्र बन करके हमें चल लिया है भीया चल लिया हमें क्योंकि प्रेमियों और जुन ने को जाकर के वो सारी बात बताई भगवान के सार्थी निद्वारी का में क्योंकि प्रेमियों भगवान ने अपनी लीला समेट ली थी उस समय पर आगे शंपून कथा सुनेंगे यहां सुक्षम्रुप में आपको बताऊंगा सामरे बिहारी इधर तो महाभारत का युद्ध हो गया था जब बिदुल्जी तीत यात्राओं में चले गए थे उधर सामरे बिहारी भी अपनी 125 वर्ष की लीला करकि और धराधां को छोड़ करकि भगवान ती गुलोग पधार गया थे जाते वक्त उधव से कह दिया था उधव तुम्हें मैं भागवत प्रदान कर रहा हूं यह भागवत ही मेरी वानी जो है उसका शुरूप स्रीमद भागवत है मैं अपनी शंम्पुन कला इस भागवत में नियृत करताूं और मेरा ही वांग में शुरूप मान करके भिया इसको कलिव में प्रचार प्रशारित करना और उत्व को परम्जान दिया था और प्रेमिय भगवान धाम छोड़ करके चले गए थे सार्थी से कहा था तुम जाकर के अर्जुन से कह देना मेरे ने रहने पर द्वारिका अब डूब जाएगी आज के सात्वे दिन समुद्र में समा जाएगी इसलिए कोई भी द्वारिका में नहीं रहे अर्जुन के संग्रक्षन में चले जाए अर्जुन जब से संक लोगों को क्योंकि भगवान ने स्राप दिला दिया अपने परिवार को और स्राप के माध्यम से ही प्रेमियों उलकानाश हुआ था और इदर अर्जुन से संक लोगों को लेकर के जबारा था तो रास्ते में भीलों ने अर्जुन को लूट लिया कहने लगे भीया कि समय समय की बात है समय बड़ी बलवान काव या लूटी गोपी का वही अर्जुन वही बाद वही अर्जुन वही बाद अरे वो जब सामरे बिहारी का व्रह दस्ते हमारे सिर पर था तब तो हम से सब लोग डरते थे गांडिव धनुस की जब तंकार मेरा धनुस पर जब में बान चड़ाता था उसकी आवाज से दुस्मनों के चक्षे जूट जाते थे भीम की कदा की आवाज से दुस्मन सामने आने की हमत नहीं करता था यह सब उस बिहारी की क्रिपा है आज भाईया मुझे उस सामरे प्यारी के ने रहने से आज मुझे भीलों ने लूट लिया आज वही गांडिव धारी अर्जुन है वही धनुस है वही अर्जुन है लेकिन आज मेरा धनुस कुछ नहीं कर सकते कि यह सब उसकी क्रिपा थी भाईया आप तो ग्यात होगा वो समय महाभार्त युद्व से फोर्व दुर्योधन ने दुर्वा सारीशी को स्राव देने के लिए हमें बुला लिया था दुर्वासरिसी अमारे द्वार पर आये थे आपने उनको स्वागत किया और उनको भोजन के लिए निमंत्रित कर दिया था तुर्षी ने कहा था काम अभी तो संध्याबंदन करने के लिए नभी पर जारें भोजन की तैयारी करवाओ और जैसे ही वह शाधू चले गए तुरुपती से आपने कहा था दुरुपती ने रसोई में जाकर के देखा तो रसोई खाली बड़ी थी कुछ भी नहीं था अक्षे पात्र एक वर्दान सोरुप जो द्रोप्ति के पास था उसमें जाकर के देखा तो कुछ नहीं उसी समय पर द्रोप्ति सामरे बिहारी को याद करती है और सामरे बिहारी प्रगट हो जाते हैं उपस्तित हो जाते हैं कहो द्रोप्ति क्या हल है लेकिन द्रोप्ति मुझे तो भूख लग रही है कुछ खिलाओ ना द्रोप्ति कहने लगी वाप्रभू द्वार पर तो शाधू बैठे हुए हैं स्वाधू आने वाले हैं उनको भोजन का निमंत्रन दे दिया यह अक्षे पात्र भी खाली है आप क्यों मेरी मुझे अपमान मेरी में कुछ नहीं कुछ नहीं है देखा तो एक तुलसी दल लगा हुआ है सामरे बिहारी ने कहाँ कुछ मिला कि प्रभू एक तुलसी दल मिला है बस मुझे ये देदो मैं तरप्त हो गया तो सारी त्रिलों की तरप्त हो जाए और मुझे लाकर के सामरे विहारी को जैसे ही तुलसी दल दिया है और सामरे विहारी तरप्त हो गया उदर दुरवासा रिशी को भी पूरी मंडली को ऐसास हो गया जैसे हमने भोजन पा लिया है जैसे ही चलते हुए आएं द्वार पर और युदिश्टिजने की महराज हादेश करें कि भाया हम भोजन नहीं करेंगे हम भोजन नहीं करेंगे हम तो त्रप्त है और आसिरवाद दे करके चले गए भाया यह सब भी हरी की कृपा थी आज वो नहीं है उनका साया हमारे सिर से ह हरी बिनो कोई नकामन आयो सावरिया बिनो कोई नकामन आयो मोह माया जूटे प्रपंच में रतन सो जनम गवायो हरी बिनो कोई नकामन आयो यह संसार सुवा से मर जो सुन्दर देखल जायो चाखने लागयो उत्शुक होकर हात कछू नहीं आयो हरी बिनो कोई नकामन आयो कंचन कलस पिछी त्री रजी करे रुच रुच भवन बनायो यह भवन कौन सा यह शरीर बनाया है जामे हंसा निकल गयो फिर जामे हंसा निकल गयो फिर कंचन कर दिया है और पेमियों पांडवों ने इदिश्टर जी महराज सबसे प्रथम ब्रह्म मूर्थ में ही सुबय होई ब्रह्म मूर्थ में घर कात्यां कर दिया गर का त्याग कर दिया है उनके पीछी अर्जुन भीम नकुल सहदेव द्रोप्ती गुंती शभी परिवारजा तीर्थी आप लाहों पर चल दियां उत्रा खड़ी और प्रेम्यों चलते चलते तीर्थी यात्रा हमें सबने ही माले की यात्रा में धीर धीरे अपने प्राणों का उत्सर कर दिया है केवल से संक बचे महराज युदिष्ट धर्मराज उनकी परिक्षा लेने के लिए श्वान बनकर के कुट्टा बनकर की प्रगट हो गए हां साथ साथ चलने लगे हां जैसे ही आगे जाकर के विमान आया है विमान में बैठने से पहले कि बैठो मराज तेकिन युदिष्ट जी ने कुट्टे को पहले बिठाना चाहा है कि मराज बिमान कुट्टे के लिए नहीं आया है कि भया कहते कि चार कदम साथ चलने वाला साथी हो जाता है यह कुट्टा तो बहुत दूर से मेरे साथ चलता हुआ रहा है अब यदि कोई मित्र है भाई है बंदू है तुम्हेरा तो यही है आप ले चलो तो ठीक है नहीं अब जाने से पूर्व परिक्षित को राज का भार संबला करके गई है परिक्षित जी माराज का राज का चल रहा है परिक्षित जी माराज अर्जुन के पूत्र अभिमन्यू अभिमन्यू की पत्नी है उत्रा उनके यहां पर इनका जिनम हुआ है और बड़े ही धर्मात्मा है अपने पूर्वजों की प्रसंसा सुन-सुन करके नगर नगर घूमते गाउं गाउं घूमते लोग चर्चा करत माराज आपके पिता आपके त्वाव आपके पिता में बड़े धर्मात्मा थे जो जो पूर्वजों की प्रसंसा सुनते बड़ा अच्छा लगता है और अपने पूर्वजों की प्रसंसा हर किसी को अच्छी लगती है कि आपके पिता ऐसे धर्मात्मा थे ऐसे विक्ती थे अच्छा लगता है सुनते हुए जब आगे बढ़ रहें तो एक दिन चलते चलते जंगल में पहुंच गए वियावान में धर्म हो पदै केन चरन विच्छायाम उप्रो लभ्यगाम प्रैच्छती श्वाम हुवा वदना विवत्सा विवे मातरुं शर्स्वती नभी का तठड़े वाँ पर दो जीव कौन एक बैल और एक गाई बैल है धर्म का रूप और गाई है प्रत्वी का रूप धर्म और प्रत्वी दौनों आपस में बात कर रहे हैं लेकिन बात क्या कर रहे हैं रोरो करके अपनी व्यथा सुना रहे है आखों से आश गिर रहे है और धर्म की धी गिर रहे हैं गाई और बेल का जोड़ा है दोनों रोती रोती अपनी व्यथाए कह रहे हैं धर्म कहने लगा अजी प्रत्वी तू क्यों रो रही है तू कहीं इसलिए तो दुखी नहीं हो रही है मेरे दुख को देखकर कि मेरे चार पेर थे ती कई तु मेरे दुख को देख करके तु नहीं रो रही है या तु अपने दुख से दुखी हो रही है कि अब पापी लोग तुपर अट्या चार करेंगे इसलिए कई तु अपने दुख से दुखी हो रही है दोनों बात करी रहे थे उसी समय पर कलियुग काले वस्त्रों में हाथ में कृपान लियो भी गौडता हुआ आया और गाई और बैल के जोड़े को लातों से मारने लगा भंगते भंगते विचारे मलमुत्र करते रोरो करके विलखने लगे उसी समय पर परिक्षित की नजर प पकर लिया मारने के उतारू हुए उसी समय पर कलियुग ने प्रार्थना करी महराज मैं कलियुग हुग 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 ह इस्थान दे दो रहने के लिए कुछ निश्चित कर दो मेरे लिए मैं तो उसी में रह लूँगा अच्छा तो ठीक है तुम्हे इस्थान देता हूं तो प्रेमियो कल्यू को कौन से इस्थान दिये अभ्यर्थिते तदा तस्मई इस्थाना नीच कले युगई धूतं पानं इस्त्रियाम सुनाम यत्रा अधर्मा श्यचतुरू विधो चार इस्थान दे दिये कौन सा त्यूत कहते हैं जुआ खेलना सक्टेवाजी पहला जुआ खेलने में दे दिया दूसरा पानं यानि सराव में मदिरा में दिया तीसरा इस्त्रियाम अर्था तवेश्या गमन में दे दिया और चौथा दे दिया हिंसा में प्रेमियो राजा परिक्षित अपने नगर को आगया है ब्रह्मन करता रहा रहा चलता रहा एक दिन विचार आया अब प्रेमियो कल्यूग का वाज किस में हो गया सोने में समय समय की बात है हर चीज हर समय आपके पास रहती है सोना भी आपके पास है घर भी आपके पास है आपकी गाड़ि भी आपके पास है आपके पास टेक्टर भी है बस है या मालोग फॉर्विलर से कोई भी गाड़ी है लेकिन वही गाड़ी का हम कई मानुभाव देखते हैं पूजन भी अच्छा भाव से करवाते हैं लेकिन कई-कई परिवारों के लिए वही काल बन जाती है कि यह समय की वात है करके परिवार के मुख्या के द्वारा यी अपने ही क्ल के ऐसी घटना देखिए बाप के हाथ से चोटे से बच्चे क्यों किसी टेक्टर के द्वारा क्षा अपने हाथ से हत्या हो गए जिसको समय की बात है प्रेमियों वही चीज है तो प्रेमियों, आज परिक्षित जी महाराज ने अपना बक्सा खोल लिया, पूर वजों का, देखें दादा जी क्या छोड़ करके गई है, देखें तो सही, जैसे ही बक्सा खोला तो सुन्दर सोने का मुकट, कितना प्यारा है, लगा करके देखा, बड़ा सुन्दर लग र आज तो इसी को लगा है, और चल दिया आखेट पर, जैसे ही अप्रेमियों, जैसे ही मुकट लगाया, अब समय की बात है, समय आ गया कल्यूका, तो कल्यूका प्रवेश सिरपर हो गया है, अब चल दिया, आखेट पर जैसे ही गया, और प्रेमियों, जैसे जैसे आगे गया, सारे दिन वर भ्रमन करता रवा, शाम हो गई, देखा एक आस्त्रम पर प्यास लगरी ये पानी प्यूँँँए, शमिक रिशी कास्त्रम है, जैसे ही आस्त्रम पर पहुंचे, आवाज द पर ध्यान नहीं है, अपने ध्यान में थे, आवाज दी, आवाज जैसे सुनी नहीं, सोचा कैसे ड्हूंगी मात्मा हो गए हैं समय में, सामने नजर पड़ी, एक मरा हुआ सरप पड़ा हुआ था, धनुस की प्रतिंचा से उठाया, और मरे हुए सरप को मात्मा जी के गले में डाल दिया, मात्मा भी सोचेगा कोई मिला था, कोई आया था, याद करेगा, चली गया अपने नगर में, लेकिन पेमियों चैसे ही पूतारा, अब ह्याद आगई पूरी इबाती, आज तो मेरे से बड़ा, कहां मैं एक धर्मात्मा था, कहां एक सादु का अपमान कर बैठा, ही विला था, अब जरूर मुझ से कोई, कोई भूद बड़ी भूल हुई है, उसका पाप तो मुझे भोगना पड़ी है, गल्ती ह लेकिन प्रेमियों, श्वमिक रिषी तो अपने ध्यान में थे, श्वमिक रिषी का पुत्र रसरंगी, इसी बालकों के साथ दूर खेल रहा था, किसी बालक ने जाकर के खई आपके पिताजी के गले में तो राजा मरा हुआ सरब डाल गया, वो शरब गले में डाल गया, श जा जा जो तू मरा हुआ सरफ गले में डाल करके गया है यह सरफ ही तेरी मृत्यों का अकार्ण बनेगा आज के सात्वे दिन तुझे तक शकना मक्सर पड़सेगा और तेरी मौत होगी यह ऐसा कहकर के जल छोड दिया और प्रीमियो जैसे अपने पिता के पास आया आकर के लिपट करके रोने लगा सरफ को दूर फैंक दिया स吧 कि ए सम्मी क्लिशिकें लगे बीटा क्या बात होगी क्यों रो रहा है इस पिताजी आपकी गली में क्लिशी सरफ मात्मा शर्प डाल गया कहां है लेकिन मैंने तो उसको स्राप दे दिया बेटा तुने गलत कर दिया राजा की कोई कोई मजबूरी रही होगी छोटी सी गलती पर इतना बड़ा स्राप लेकिन अब जो किया सो तो किया तुने अब कम से कम उसको को खवर तो कर दे विज्यानी को यह से रिसी बालकों को भीजा अब उधर परिक्षिती महराज तो सबा में मेठी हुए हैं रिसी बालकों ने जाकर के कहा महराज आपसे बड़ी गलती हो गई आज आपने सर्प गले में डाला उनके पुत्र ने आपके लिए श्राप दे दिय है आज के साथवे दिन आपको शर्प डशेगा उसे से मौत होगा अब तो राजा को फुट फुट करके रोया पूरी सभा अस्त्रपुरी तो हो रही है लेकिन रोते रोते फिर विचार किया कि गलती तो हुई है मुझ से लेकिन फिर भी संसार के जितने भी राजा है उनमे मैं सबसे बड़ा भागिशा कियों किसी भी राजा की मौत तै नहीं है साथवे दिन मेरी मौत बताई है इसका मतला मेरे पास में साथ दिन का समय तो है लोगों को तो कल का ही पता नहीं कल क्या पल का ही पता नहीं है मैं साथ दिन तो जीऊंगा इस साथ दिन भगवान के चर इन साथ दिन में ही लोग आते हैं और साथ दिन में ही चले जाते हैं सो मंगल वुद्ध ब्रस्पत सुक्र सनी और रवी साथ दिन के अलावा आठवा दिन किसी के जीवन में आता ही नहीं है यह संसार भी साथ दिन में आया है और इन साथ दिनों में ही चले जाए अब किस से नहीं होती है भूल संसार में सब से होती है लेकिन अपनी गलती को गलती मान ले तो वो इंसान है और जो गलती को गलती नहीं माने वो इंसान कहलाने लाइक भी कि जिसमें कोई भूल नहीं भूल कहें या गलती कहें जिसमें कोई भूल नहीं भगवान उसी को कहते हैं और भूल मिठाना जो चाहिए इनसान उसी को कहते है जो चाहिए इनसान उसी को कहते है जिसने कोई भूल नहो भगवान उसी को कहते है भूल मिठाना जो चाहिए इनसान उसी को कहते है भूले हुई थी सबसे पहली भूल किसे हुई दक्ष सुता सती से जान की बन करके भगवान की परिक्ष लेने पहुच गई भूल हुई थी दक्ष सुता से जनक सुता का रूप लिया नहीं हुआ विश्वास प्रभू पर फर्म इसी को कहते है भूल मिठाना जो चाहिए इनसान उसी को कहते है जिसमें कोई भूल नहीं भगवान उसी को कहते है भूल मिठाना जो चाहिए इनसान उसी को कहते है भूले हुई थी जनक सुता से जानकी जी से भूल कहां हो गई कि इस पर विश्वास नहीं किया जब बनवास हुआ पंचवटी पर रह रह रही थी लक्ष्मन जी महराज कहा था मातेई आपने जो आवास सुनिया माया भी हो सकती है राक्षशों का बुलबला है इसलिए आप ऐसा मत समझो कि नहीं लक्ष्मन तुम्हारे मन में कोई कोई पाप है लक्ष्मन जी पर विश्वास नहीं किया और कहा तुम जाओ जबर्दस्ती भेज दिया लक्ष्मन को लक्ष्मन जी ने रगुकुल की आन भी करी थी लेकिन उस रगुकुल की आन को भी तोड़ दी नहीं माली और उसका प्रिणाम हुआ लंका में जाकर के बैठना पड़ा बोल हुई थी जनक सुतासे बोल हुई थी जनक सुतासे बन में उनका हरन हुआ कर्म की रेख मिटे ना प्याते कर्म की रेख मिटे ना प्यार पाके यसी को कहते है हर भूल मिदाना जो चाल इनसान कुझी को पहते है भूल मिदाना जो दाहे निम्ता कुझी को पहते है हर भूल मिदाना जो चाल इनसान कुझी को पहते है होती है मानव से देखिये माता जांकी से भूल हो गई सती से भूल हो गई तो मनुश्य से भी भूलत होना स्वाभविक है कि होती है मानव से भूलें लेकिन मानव क्या करें मानव उस पर अमल करें मानव ही मानव को समझें प्रेम इसी को कहते है और भूल मिठाना जो चाल इक इनसान उसे को कहते है प्रूल मिठाना जो चाहे जिन पाथ सुझी को पहते है प्रूल मिठाना जो चाहे जिन पाथ सुझी को पहते है प्रूल मिठाना जो चाहे जिन पाथ सुझी को पहते है प्रूल मिठान बाद प्रूल इस जिस तो चाहे जिसे प्रूल अब प्रेमियों राजा परिक्षित से भूल हो गई पश्यत आप कर रहा है संतों को बुलाया, विद्वानों को बुलाया, ब्रह्मनों को बुलाया और लिवेधन किया हे गुर्देव, हे विप्रव, जिस व्यक्ति की मौत नजदीक हो, उस व्यक्ति को क्या करना चाहिए सभी आपस में चर्चा करने लगे और प्रेमियों संतों ने विद्वान भ्रह्मनों ने आवगत कराया कि महराज अब तो यही है किसी तीर्थिस्तर पर जाकर के और भगवान की भुक्ति की यही है परिक्षित जी महराज ने अपने पुत्र जन्मेजे को तो राज्य दे दिया है और घर का त्याग करके और गंगा घाट हरी द्वार में जाकरके अंसन व्रत लेकरके और प्रेमियो भगवान की निमित वहाँ पर अपना इस्थान बना दिया और जैसे ही पुँचे हैं तो प्रेमियो गंगा थट पर अत्री वशिष्ट गोतम पिपलाग नारद धौम विश्वामेत्र परश्राम आदि प्रधान प्रधान अरिशी मातमा संत विद्वान पहुँचने लगे है गोतम भारतवा जगस्त व्यास आदि सभी पुँचे है सभी को प्रणाम करके और निवेदन कर दिया है अहो प्रेमियो यह एंकार जो है व्यक्ति विशेश में आ जाता है परिक्षित को भी एंकार था धर्मात्मा पुर सोने के बाद में भी एंकार आया एंकार किस बात का आया दूसरी व्यक्ति को क्षीन समझने था यह गर्व जो है लेकिन समय पर आकर के सब का गर्व टूट जाता है ऐसी बात नहीं है गर्व हुआ था एक बार राजा भोज को संस्क्रत का महान एक पंडित है जिनका नाम है माग उनको भी हुआ उनके दर्वारी थे दोनों को घमंड हो गया राजा भोज को और माग पंडित को जैसे कालिदास संस्कत के महान विद्वान पंडित हैं जैसे ही माग पंडित भी हुए है दौनों को घर हुआ एक दिन दौनों रूप छुपा करके और ब्रह्मन पर चल दिये चौराएं पर एक बुढिया वे ठी थी थी बुढिया से जाकर के कहा बुढिया ए मैया यह रास्ता कहा जा रहा है बुढिया कहने लगी तुम कौन हो कहने लगे मैया आपको इससे क्या मतलब है हम कौन है बुढिया सूच यह बड़े हैं अच्छा तो जैसे उनसे वैसाई करना चाहिए नहीं बताया कि मैया तुम तो यह बताओ रास्ता कहां जा रहा है बुढिया ने का यह रास्ता तो कहीं नहीं जाएगा यह रास्ता तो यहां कहां यहीं रहेगा इस पर जो चलेगा वो अपने स्थान पर पहुंच जाएगा रास्ता तो यहां का यहीं रहेगा अच्छा लेकिन फिर भी तुम बताओ तो सही कौन है प्रश्ण को सुनकर के बुढिया के उत्तर को सुनकर के और अच्छम भी तो गए अब तो जूट बोल दिया कहने लगे कि हम तो पथिक है पथिक कहते हैं चलने वाले को रागीर को रास्ते चलने वाले को बुढिया कहने लगे पथिक तो संसार में दो ही हुए हैं एक सूरज और दूसरा चांद तुम तीसरे कहां से आगे वो ही चलते रहते हैं दिन रात अच्छा किया अब तो कहने लगे मैया हम तो महमान हैं हम तो पावने हैं अच्छा बुढिया ने का ठीक है बन जाओ कुछ बनो गई आप लेकिन महमान भी संसार में दोई है कि कौन एक धन और दूसरी जवानी दो की खातिरगारी होती है या तो पैसे की होती है या जवानी की होती है बुढ़ापे को कौन पूछता है और गरीब की कौन पूछ करता है कि महमान तो दो ही है अब सोचे कि क्या बने राजा को पीछे अठा दिया पंडी जी ने और का कि राजा जी आप पीछे अठाओ मन में विचार कर रही है कि ये राजा भी नहीं हो सकते दोनों अच्छा तो बुढ़िया केने कि राजा भी दो ही हुए है संसार में कौन के एक तो इंद्र जो हमेशा बस अपने राज के लिए लौलू प्रहा है देवताओं के लड़ाई उसके बस राज सिंगासन परी थी औ जेने कहां अब राजा भोजर कहां गंगू सब जानती है जो तो पेमियो सोचने लगे किया वह ने भी या का तुम राजा भी नहीं हो संसार में राजा वी दोई हुए हैं तब भी ये नहीं कहा कि हम में से कि यें प्रूजर है बुढ़िया ने का भैया बताओ तो सही कौन हो कि मैया हम तो हैं साधू कि साधू ऐसा नहीं जो बात बात पर बदलता रही कभी क्या बन जाएं और कभी क्या बन जाएं साधू तो साधू यह जैसा है वैसा दिखाई देना हो वही साधू जो बाहर से और भीतर से एक जैसा हो वही साधू है जिस साधू में और क्या हो यह तो भारी रूप है, अंदर जो हो, वही भार हो, लेकिन अंदर की क्या चीज़ें और उसमें होने चाहिए, तो कहने लगे, तुम शादू भी नहीं हो, कि क्या हो, कि सादू वो, जिसमें सील हो, जिसमें संतोश हो, हो शादू है, तुम शादू भी नहीं हो, अब कहने लगे, मईया हम तो पर्देशी है अच्छा पर्देशी हो बुढ़िया कह theme तब पर्देशी भी संसार में दो फिर पर्देश वो नहीं पर्देश जहां plane से गए कर शुब को आगए यह कई कई का पर्देश है सच्चा प्रदेश तो वही है जहांसे प्यप्ती लॉट करके वापस नहीं आता है सच्छा परदेश तो वही है अच्छा तो कौन है परदेशी कौन है कि एक जीवन एक तो ये जिंदगी जो चब चली जाती है परदेश को तो लोट करके नहीं आती है और दूसरा पेड का पत्ता जो एक बाल डाली से तूट गया तो वापिस उस डाल पर तो नहीं लग सकता है अब कहने लगें अरी मया हम तो गरीब है बुढिया ने कहीं अच्छा आगे ठीकानी पर लेकिन अभी नहीं आए तुम गरीब ही नहीं हो तुम गरीब ही नहीं हो सकते कि क्यों बुढिया कहने लगी गरीब भी संसार में दोई है कि कौन कि एक बकरी का जाया बकरा और दूसरे मा की जाई बेटी ये संसार में गरीब भी दोई है तुम तीसरे कहां से आगे अब तो हाथ जोड़ लिए कहने लगे मया हम तो हारे है तुम तुम तो हो भी जाया बोई है कर जो हुआ है जो कर दो आदेगा पूसरा जो पुम तो कर दो इनटनल माइक तो बोली आशु पूश भगवान की हाप प्रेमियो कि महिया हम तो हारे हैं कि तुम भीया हारे भी नहीं हो संसार में हारे भी दोई है अच्छा कि कौन दो हारे भी ये कौन है एक तो कर्जदार जो कर्ज ले लिता है किसी से एक तो कर्जदार और दूसरा बेटी का बाप सदा हारा है संसार में हारे भी दोई है अब तो बोली बंद हो गई कुछ नहीं बोलें और मैया के चरणों में गिर्व पड़े हैं इसलिए प्लेमियों कथा संकेत देती है इन बड़े बुजर्गों को ऐसे ही मत समझो बड़े ग्यानी है बड़े बुजर्गों की कदर करनी चाहिए कहते हैं किसी भी काम को करो धार्मी कायोजन करो जवान किसी काम को करे युवा वरग कोई काम को करे लेकिन सला जरूर बुड़ों की ले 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 ली चाहिए कहते हैं कि बुड़ों में तो क्या होता है होस और जवानों में होता है ज सफल होता है इसलिए बड़े बुझरगों की सला जरूर ले लेने चाहिए दौनों बुढिया के लगी आरे विया उठो उठो पैरों में से उठाया मैं तो तुम्हें पहले ही जान गई थी तू तो राजा भोज है और तुम माग पंडितों लेकिन राजा तुम्हें तो अप विद्वानों की भी कमी नहीं है तो संसार में राजाओं का परिक्षित है उनकी कोई कमी नहीं है जीवन में एंकार नहीं लाना चाहिए कथा संकेत देती है और प्रेमियों अब विद्वानों ने उनको आवगत करा दिया भया आप गंगा हाट पर बैठ करके आप भगवा कर दिया और निवेदन कर दिया गुर्देव अब आप कि अहो कि वयम धन्यतमा अंद्रपाना महत्यमानों ग्रिहनी यसीला राज्याम कुलमन ब्राह्मन पाद सवचात दूरात विस्राष्ट बतेगार यचन है कर्म अब आप भगवान की भक्ति में लीन हो जाओ भगवान की भक्ति करो और प्रेमियो गंगा घट पर अब सुगदेव जी महाराज यहां से आगे की कथा सुनाएंगे मुख्य वक्ता है स्ट्री सुगदेव जी महाराज परमसंत और श्रोता है परिक्षित जी महाराज तो अब सुगदेव जी राजा परिक्षित को कथा सुना रहे है अतहे प्रिच्छामी संसिध्धिर योगी नाम परमंगुर्फु पुरुशाशे यतिकार्यम्रियमानाश शर्वथा प्रेमियों कथा संकेत देती है निविदन किया कि भिया पहले स्थ्ष्टि का क्रम प्रारम हुआ भगवान स्री नारैन के नाभी कमल से ब्रह्मा की उत्पत्ति मरीजिया दी रिशियों की उत्पत्ति उसके बाद शनक, सनंदन, सनातन और सनत कुमार रिशियों की उनको जब स्रष्टि आगे बढ़ाने के लिए कही थी उन्होंने कागाम तो तब करेंगे ब्रह्मा जी को क्रोध आ गया और उनकी भ्रक्ति जब चंड़ी उस भ्रक्ति से एक बालक का जनम हुआ उसका नाम प्रेमियों है रुद्र भगवान का प्रावेट हुआ है उले रुद्र भगवान की और प्रेमियों फिर आगे मानविय स्रष्टि प्रारम होने के लिए मनु और सत्रूपा है और मनु और सत्रूपा जी के यहां दो पुत्र है और तीन बेटिया है दो पुत्र है प्रियवरत और उत्तानपाद और बेटी है आकूति देवूति और प्रसूति अब चरित्र सुनाएं आपको पहले सबसे पहले प्रसूति का प्रसूति ब्याई गई है राजा दक्ष को और दक्ष की बेटी है सती शुक्देव जी कहते राजन परिक्षित सती वो परम सती जो भगवान संकर को ब्याही गई है मनों परिक्षित जी कहने लगे माराज मैंने तो ऐसा सुना है संत ब्राह्मनों के मुख से और वैसे हुआ जाता है कि बेटीों का प्रेम या यह कहीं कि पिता का प्रेम बेटी पर होता है और मां का प्रेम बे inm 900 तो फिर क्यों सती ने अपने ही पिता के यग में जा करके अपना प्राणा दिया वो चरीत्र यदी आते उत्तम स्रिष्ट हो आप हमें वो चरीत्र स्रवन करा हो कि हाँ परिक्षित जी सुपदेव जी माराज सुनाने लगे पूरा पूरा विश्व स्रेजाम सत्रे समेता परम अर्शोभा ताथा मरगणा शर्वे शानुगा मुन ये ग्नयो एक बार एक बड़ा शत्र एक अनुष्ठान हुआ यग्जे सायुजन सभी रिसी महत्मा विद्वान शाधू ब्रामन एकत्रित हुए और उसमें दक्ष का आगमन हुआ उस सभा में भगवान भोलेनात भी बैठे हुए थे ब्रह्माजी भी बैठे हुए थे दक्ष का जब सिव खड़े नहीं हुए और जब सिव खड़े नहीं हुए तो प्रेमियों दक्ष की निगाव पड़ी और देखा वसीव बैठा हुआ है अरे इस ब्रह्मा के कहने से मैंने अपनी सुन्दर बेटी जो है सुसील सती जो है उसका विवाव इस बंदर की सकल वाले के साथ कर दिया देखो तो सही यह मरिया दीते लेकिन यह क्या जाने मरियादा को यह तो भूत प्रेतों में रहने वाला है शमसान में रहने वाला है ना इसको खाने का तरीका ना बैठने का तरीका पता नहीं किन किन आप सब्दों से भगवान का अफमान कर दिया दक्षन भगवान स रहवी से कह दिया है अजग के बात समकर को कोई विस्तान नहीं देगा कि और प्रेमियों सबका विशर्जन कर दिया कि अब कर विशर्जन हो गहां सब अपने विyrतान पर पर चली गए है अकेले संपर भगवान मे है जैसे इस यए आंग कुली wisdom से हटें यह क्या हुआ ध्यान लगाया पूरी बात कर्ष्चमन हो गया कि सब कुछ ऐसा हुआ कि और पेवियों उठकर के और कैलास में आ रहें लेकिन आकर के और सती को नहीं बताएं कथा संकेत देती है अच्छे जो पुरुश हर छोटी-मोटी बातों को घर में आकर के नहीं कहीं कोई चूटी-मोटी बात कहीं पर हो जाती है अपनी ग्रहनी को या बच्चों का उगत कराएंगे उनको भी चिंता होगी इसलिए उस जहर की घूंत को स्वयम ही पी ले तो ठीक है समय आने पर अपने आप फ्रगट हो जाएगी ऐसा समय अपनी ग्रहनी को छुपाना नहीं चाहिए लेकिन कोई प्रिला से समंधित बात हो दुख से समंधित बात हो ऐसे जहर की घूंत को खुद स्वयम पी ले संकर भगवान ने वर्षों तक नहीं कहीं लेकिन प्रेमियों समय चलता रहा और समय बीटता रहा एक दिन की बात कि दक्षी ने विचार किया कि कोई भी कोई क्यालिक्रम नहीं कर रहा है संंकर का नौता कैसे बंद हो सबसे पहले महीं नौता बंद कर दू क्योंकि प्रेम्यों धरमकरमि बंद प्रश्चर का रहा है अपने तो कालिक्रमी मत करो न ऐसे वड़िया है तो प्रेमियो कालिक्रम जब बंद होगे धार्मी कायोजन बंद होगे दक्षने सोचा कि मैं यग्य करता हूं तो कंखलक्षेत्र में अपना यग्य प्रारंब की घोशना कर दी और जैसे यग्य के लिए व्यवस्ताइं प्रेखन नहीं दिया तो प्रेमियो आप देवता की अपने अपने विवानों से चल रहे हैं और जब विप अपने विमानों से चल रहे हैं है या झी वद आशामी करते हैं लेकिन बंद लेकिन विगनों से डरना नहीं चाहिए विगन आ जाएं तो कोई बात नहीं उसका भी मुकाबला करना चाहिए अपने आप वो हर करके दूर हट जाएंगे देवताओं की चाहल बताएंगे कैसे कुछाली है तो प्रेमियों देवताओं का जो विमान का रास्ता ता सीधा था लेकिन वो घुमा करके कहलास करके जाने लगे जैसे मान लो किनी बंदुओं के कोई आपस में कोई छोटी मोटी बात हो गई हो कोई भाई नहीं आ रहा हो उसका रास्ता दूसरी है जो लोग है आने वालों का उनका रास्ता उनके आगे होकर के नहीं है रास्ता तो सीधा है लेकिन वो चला करके उसके आगे हो करके आएंगे यह दिखाने के लिए लो तुम्हारे तो वो खास है लेकिन तुम नहीं जा रहें लेकिन हम तो जा रहे हैं उसको जलाने के लिए एर स्यावश ये कुचाली लोगों का काम है जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए हमें कुछी तब होनी चाहिए यदि कोई एक भी भाई रह रहा हो तो प्रयास करना चाहिए कि उस भाई को भी कैसे बिकर के लाए उसके मन में यदि किसी प्रकार की कोई भाव है अच्छे भाव भर स्कत्राइक करके उसको ले करके आए यह हमारा काम है हमारे काव का काम है फायों का का सब हैं एक भाय नहीं है तो कितना बुरा है ऐसा हमको दुख होना चाहिए ऐसा नहीं हमें सुक्री क्योंकि यदि बुरे बुराई जो करे तो बुरा हो जाए दूसरे के लिए यदि आप कांटा तयार करते हो तो आपको शुल तयार हो इसलिए ऐसा नहीं करना चाहिए देवता को चाली है अपना विमान घुमाया कैलास के और जैसे ही सती ने देखा कर यह विमान कहा जा रहा है आप तो जांडाल बना हुआ हैं ऐसी व्यवस्ता है ऐसा कारिक्रम हो रहा एर बहुत कारिकरम है यह चर्चा जब सती सोचने लगी मेरे पिता के नहीं मुझे पता ही नहीं है एक विमान देखें दो देखें दस देखें लेकिन जब विमानों पर विपान विमान जा रहे हैं और यही चर्चा हो रही है अब तो सती को धीरे-धीरे दुख होने लगा कि कर दो कि कर दो तो प्रेमियो सती विचार करने लगी बंदी कर दो नहीं हो रहा है कम तो सती विचार करने लगी कि क्या करने चाहिए और सती भगवान संकर के पास जाकर के और उनकी चर्णारविंद में जाकर के बैठ रही है कथा माताओं को एक संकित देती है कभी कोई छूटी मोटी बात हो भी जाएं तो सबसे पहले अपने पती महोदे से कैसे भी करके उनको मनाएं और बिसेस कर मूड देखकर की बात करने चाहिए मूड का मतलब समस्ते हो ना मन देखकर के ऐसा नहीं है कई सर्विस वाले विचारे कोई बैंक की नोकरी है कोई किसी की कोई अध्यापक है तो कोई पुलिस में हैं तो कोई कौश डिपार्टमेंट में कई अधिकारी की आपस में कोई खेचा तानी चल रही है ऑफिस में और अधिकारी ने कुछ गाड़ दिया काम कुछ गलत हो या फिर भी कई हो कि आदत होती अधिकारी तो अधिकारी कुछ के दिया हो, वहां से तो बिचारे का मोर औफ हो करके आया और यह आते ही आपने भी छोटी मुटी बात आ करके भरना शुरू कर दिया, तो क्या मिलेगा आपको, आपको भी कोई ऐसा नहीं है, कोई मिठा प्रसाद मिल जिया ह। इसलिए आपको पहले उनका रुख देखें कि इनका मन कैसा है किस इस्तिती में तभी जाकर के बात करें यह ग्रहणी अच्छी ग्रहणियों के लक्षण है और फिर भी तरीके से बात करें किसी भी प्रकार से कोई बात हो पियरपक्ष की बात है वो तो विश्यश कर सोच समझ के गरनी चाहिए क соглас कि स्रीमान जी को अपना जो लगा होता है अपने परिवार का अपने घर का ज्यादा लगा होता है ससराल पक्षिसले लगां होता है लेकिं़ इतना नहीं जितनी आप अपेक्षा रखती ओं और आपका लगाव भी माताउं का लगाव भी विवाव होने क ये बाद में सशुराल कोई अपना घर समझ लेना चाहिए कि तो संकर भगवान के चरणार विंद में जाकर के कहने लगी क्या कहा प्रजापतेस्ते स्वशुरश्य शाम्प्रतम निर्या पितुपिया अग्या महोच्षवेकिल वयम्च तत्रा भिस्राम वामते यद्यर्थितामी विवुधा भदन्पी इस्वामी ही भुलिनात आपके ससुर के यहां पर यग्य हो रहो है यह नहीं काग मेरे पिताजी के यह यग्य हो रहा है आज की माता बहिन होती तो यही कहती मेरे पिताजी के यह प्रोग्राम है आपको चलनों है जैसे ओडर दे रही हो इसा नहीं निविदन कर दिया कितना अच्छा लगेगा उनको के आपने उनको उनके लिए उनका संबंद जोड़ दिया अपना संबंद नहीं आपके ससुर के यहां पर यह क्यों रहा है स्वामी इसलिए आप पधारों और आप मुझे भी ले चलो तो अच्छी बात है जंकर भगवान चुप रहे कुछ नहीं बोले अरे बोले नात मैंने कुछ कहा आपने सुना हाँ देवी क्या कर रही थी हाँ बोलो कि आपके ससुर के यहां यग्य हो रहा है इसलिए प्रभू आप चलो और मुझे भी ले चलो हाँ देवी मुझे भी ऐसा लग रहा है जानों भी चाहिए लेकिन लेकिन क्या कि वस देवी मन नहीं है भुलेना पिता के यहां मेरे पिता के यहां आपके भी पिता तुल्य ससुर और दामात का रिस्ता तो बाप बीटे की तरह है चलनों चाहिए आपको भी और आप नहीं चलो बाद में आ जाना मुझे तो अनु कि अच्छा जब खुद के लिए कह दिया तो भगवान संकर कहने लगे ठीक है देवी। तुम जाना चाहती हो लेकिन मेरा मन नहीं है मैं तो यही कहना चाहता हूँ कि तुम भी मत जाओ अच्छा कि सती सोचने लगी कि मेरे लिए मना क्यों कर रहे हैं कि देवी अब मन नहीं है नहीं स्वामी बताना पड़ेगा कोई बात है कि देवी बात तो क्या बताओं नहीं स्वामी आपको बतानी पड़ेगी आज भगवान संकर जान गए आज जो मैंने रहिशत छुपा रखा था वो अब खोलना पड़ेगा देवी में बताना तो नहीं चारा था लेकिन अब उपस्तित हो गई है वस्ता तो अब बताना पड़ेगा बहुत समय की पहले की बात है तुम्हारे पिता के यहां एक उत्सव में उनका जब आगमन हुआ सभी लोगों ने उठकर के उनका अभिवादन किया लेकिन हम खड़े नहीं हुए इसलिए हमारे यहां पर निमंत्रण नहीं दिया है अब बिना निमंत्रण के कैसे जाओगी सती जी कहने लगी अच्छा तो सभा में जब सब ने सब श्वागत किया सब ने खड़े होकर के अभिवादन किया तो आप खड़े क्यों नहीं हुए आपके भी तो ससुर हैं और ससुर तो पिता के जमान होते हैं आपने अभमान कर दिया तो गल्ती आपकी है भगवान गोलने हैं लेगे देवी मैं मेरे इश्ट के ध्यान में था मैं तो राम राम जप रहा था इसलिए मुझे पता ही नहीं कब तुमारे पिता आए और जब उन्होंने अपनी वानी का प्रहार कर दिया पता नहीं क्या क्या कहा सभा का विसर्जन तक कर दिया मुझे तब पता लगा मैं कुछ कहने का आउसर मुझे मिलता तब कहता ना तब तक तो सभा का विसर्जन हो अच्छा स्वामी लेकिन अब जो भी हो आपको मुझे भेजो जो प्रभुदीन दयाल कहावा आरति हरनों बीद जसोगा प्रभु आपसे एक निविदन करूँ कथम सुताया पीत्री ग्रीह को तुक्म निशाम्यदे है शुर्वर्य निंगते अनाहृता अप्यभियंति स्रोयदं भरतुर गुरोदे एक तैश्यकेतनं यह स्वामी आप नहीं समझ सकते पिता के घर में उत्सव हो और बेटी अपने पियर में बेठी रहें उस बेटी से क्या वितेगी इसलिए मेरा तो यहीं करना स्वामी मुझे भेज द्वाव बेटी का मन क्योंकि मेरी विच्छा है अपने जो पियर के मेरे भाई है भतिजे हैं उनसे मिलूंगी मेरी मौसी मिलेगी मेरी भुवा मिलेगी पियर पक्ष के लोग तो पियर का कोई प्रोग्राम होता है तभी मिलते हैं अन्य था तो मौसी सास मिलेगी भुवा सास मिलेगी और वहां अपने रिस्ति निवेदन कर रही है खुले नात से पगवान संकर ने कह दिया को देवी निमंत्रन नहीं है तो नहीं जाना चाहिए मैं तो यहीं कहता हूं का आप मत जाओं लेकिन स्वामी मैं एक बात कहूं के आप जिसे मैंने संत विद्वान हो से मुक्षित सुना है कि कि किन कि यहां पर बिना बुलाइबी जा सकते हैं किंके कि पिता के घर गुरू के घर संत आस्रम और भगवान के मंदिर में कहीं धार में कायोजन वहाँ पर बिना बुलाएं भी चले जाएं तो कोई हार्ज इसलिए मैं तो यही कहूं कि स्वामी मुझे भेज दो और आप भी चलो दिवी तुम सही कह रही हो इन इस्थान पर चले जाना चाहिए लेकिन कहते हैं कि आवे नहीं आदर नहीं नहीं ने ननन में सने तुल सी वहान जाएए जाहा कंचन अमरसे में यदि वहाँ पर जापर आवादर नहीं मिलता हो अपमान होता हो तो ऐसे इस्थान पर यदि सोना भी वरसता हो तो नहीं जाना चाहिए इसलिए मैं तो सब्सक्राइए कहता हूं आप मत जाएए और कितना कहकर कि भगवान संकर में भगवन अपने इसतका ध्यान लगाने के लिए बैठ गई कहते हैं कि रिष्टे वो नहीं रिष्टे वो नहीं जिसमें रोज बात हो रिष्टे भी नहीं जिसमें रोज साथ हो रिष्टे वो जिसमें कितनी भी दूरी हो लेकिन दिल में हमेशा उनकी याद हो लेकिन दिल में हमेशा उनकी याद हो रिष्टे हो रिष्टेदार को रिष्टेदार की याद आए शम्दी को शम्दी की याद आए तो शम्दियों का रिष्ट है जो महें से जो महें जो महें से मोही आयर सुद्धी ही मचुद्धी मैं जाई रहो में से पती परित्याग हिर दें दुख भारी अपराध्य विचारी आज सती को वह अपना पूर्व समय का जो अपराध्य वह याद आ गया जो महें सुमुई आयर सुद्धी कचुद्धी ने जाई रहो में से यदि भोले नात मुझे कुछ दिन के लिए पियर भीज दें तो मेरा कुछ समय वहां पर कट जाएं क्योंकि प्रेमियों भगवान संकर ने पार्वती का त्याग कर रखा था जैसे आज कल कहते न तलाग लेकिन ऐसी दूर्य नहीं यह सब्द और दू का है इस प्रकार का त्याग नहीं करना चाहिए अच्छा पुरुस हो तो अपनी पत्नी को त्याग कैसे विचारों से भगवान संकर पार्वत सती के साथ में दूरी बना ली थी सत्यासी हज्जार वरस तक तपश्या में बैठ गए थी क्यों क्योंकि सती भगवान स्री राम की परिक्षय लेने पहुंच गई और जान की बनकर के चली गई थी भगवान संकर ने खूब समझाया था लेकिन नही परिक्षा नहीं मैंने परिक्षा नहीं भगवान संकर ने ध्यान लगा करके सब देख लिया अच्छा तो तुम तो जान की बनकर के गई थी मेरे इश्ट की पतनी बनकर के गई थी मेरे इश्ट की जब पतनी बन गई तो तुम मेरे लिए पूजनिय हो गई अब तुमको मै पत्नी के रूप में कैसे स्विकार करों इसलिए मन में संकलब कर दिया कि आज के बाद तुम्हारा और मेरा पति-पत्नी का रिस्ता इस जनम में तो नहीं रहे इसी लिए प्रेमियों आज सतिवुस को याद कर रही इक भगवान संकर्द में क्योंकि मैं यहां रहतो रही हूं लेकिन प्रभु का मेरे साथ कोई सम्मंद नहीं है इसलिए कुछ दिन मुझे पीर में भीज़ दें तो मेरा पुर्स में कट जया है यही दुख को याद कर पति प्रृत्याग कोatta परित्याग घृदय दुख भारी और केहिन निज अपराध पिचार अपने अपराध को आज केह नहीं पारेगे आप मुझे इसलिए नहीं भेज रहे केह नहीं पारेई है और ठीक है अंतिम में भगवान संकर ने यही कह दिया है सती अरे सिव संकर भोले नाथ ओधिनाथ भिजिवाई दे भोला पी हर गो सिव संकर भोले नाथ अरे नाथ भिजिवाई दे भोला पी हर गो मैं संकर खोड़े गोरे उतिनात विजी वाइले गोरा पी आरेको कर दो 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 सभी बहने मेरी यज्य में जा रही आए कोहे बर्सन हो जाए आखे होगे नाते विजवाई ने बोलाती अरको दिवित्तं कर दोले नाते आये नाते विजवाई ने बोलाती अरको सक्करदी ने मना करी जबू सक्कर जी ने मना करी जबू सक्कर जी ने मना करी जबू मर नाय मानी सक्ति नाय मानी देतो आज विजवाई ने बोलाती अरको सक्कर जी नाते विजवाई ने बोलाती अरको कर जाते विजवाई णницу कर जाते विजवाई झाल झाल बिना बुलाएं सती चली मत जाईयो जिवतां करें भोले ना से आये ना से विजी वाई दे भोला की अनुको झाल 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 जिवतां करें भोला की अनुको जिवतां करें भोला की अनुको जिवतां करें भोला की अनुको बुले भोले नाथे की जय हो बिना नुमती के भगवान भोले नाथ की सती यहां से प्रिस्थान कर गई है बुले नाथ ने यहां से गण भेज दिये और प्रेमियो सती जब अपने पिता के यहां पर चल दी है चलते चलते पोंची है पिता के यहां जैसे ही जाकर के अपने घर पोंची है सबसे पहले अपनी मा से मिली है दूर से ही जब बेहनों ने देख लिया सती को तो ब्रेमियो मा तो माई होती है आज जो प्रसूती मा अपनी बेटी को देख करके क्योंकि आज सती के साथ में भगवान संकर नहीं है घर में कोई उत्सव हो और उस में और बेटियां तो अपने पतियों के साथ आई और कोई एक बेटी अपने पती के साथ नहीं आए मालूम चल जाएंगे कोई न कोई हमारे जवाई राजा है जो कृद है नाराज है नहीं आए तो मा को भी दुख होता है और जो बीटी है उसको बड़ा दुख है आज सती जैसे ही मा से मिली तो मा के आँखों से भी आश्रू की धार बह रही थी और सती के आँखों से भी आश्रू बह रही थी कुछ नहीं बोल पाई दोनों मा बेटी बेहनों ने जरूर पूछा क्यों सती भूले नाथ नहीं आए लेकिन माता प्रसूती ने सब को मनद डाड दिया खवरदार जो किसी प्रकार से सती से बात करी और प्रेमियों कुशलता क्या पूछे सती से कहा बेटी अब ऐसा करो यग्य मंदब की और चली जाओ बेटी यग्य भगवान के दर्शन करो यग्य की आहूतियां जल रही है विप्रों की द्वारा वेदोप मंत्रों का उच्छान हो रहा है अपना मन हलका कर लो क्योंकि प्रसुती जान रही थी यग्य में जाएगी उधर तो इसका मन थुड़ा हलका हो जाएगा सती धीरे धीरे चलती हुई यग्य मंदब पे गई सामने देखा तो पिता खड़ा हुआ है राजा दक्ष की भी निगापड़ गई बेटी भर लेकिन जैसे ही सती को देखा और किनारा कर लिया दूर हट गए रस्ते से सती जोई फिर टेड़ी चलने लगी पिता की और तो पिता त्यों त्यों दूर होता गया सती निस मन में सोचा कैसा दुष्ट पिता है जो जो नजदी करती गई जानते हुए भी किनारा कर लिया और सती खड़ी की खड़ी रह गई सती के आंखों से करस्तियों की धार फिर बह गई सोचने लगी मैंने अपने देव श्वरूप अपने पती का कहना नहीं मान करके मैंने बहुत बड़ी भूल कर दी जो यहां आ गई अरे कैसा पिता है खड़ी खड़ी अपने पिता कोई पता नहीं क्या क्या कह दिया कैसा दुष्ट है अरे दुष्ट पिता तूने तो मुझे जन्म दिया है थोड़ा तो विचार करता उन महादेव भूले नाथ ने जो कहा समझाया था मुझे मैंने सोचा था कि मैं जाकर क अपने पिता को समझाओंगी ससुर और दामाद का जो बैर है उसको कम करवाओंगी कैसे भी करके लेकिन तेरे अंदर तो वही क्रूरता भरी होई है और प्रेमियों उस जहर की गूट को वहाँ पर तूपी गई लेकिन जैसे ही आगे वड़ी यग्यमंडप में पहुंची है यग्यमें जाकर के जब चढ़ी उदार देखा दर्सन कर रहे हैं तो प्रेमियों देखा चारों कौन देखे हैं ब्रह्मा का इस्थान लगा हुआ है वरुन का इस्थान है लेकिन ईसान कौन पर जब नजर पड़ी तो भगवान सिउंग का कोई इस्थान नहीं है सिव का जब इस्थान नहीं देखा तो सती कांप गई और वहीं पर सती आंखे लाल हो गई और कहने लगी दुष्ट पिता जो तुने ये शरीर दिया है इस शरीर को अब मैं नहीं रख पाऊंगा आज भगवान भुले नाथ उत्तर की तरब तो मुह कर लिया भगवान सिव का ध्यान करने लगी भुले नाथ आपसे में शम्मा प्रार्थी हों मैं जानती हो मैं इस सरीर को नहीं रख पाऊंगी लेकिन जम मैं इस सरीर को छोड़ दूंगी तो आपको कितनी पीड़ा होग यह मैं जानती हूं क्योंकि यह ग्रिष्टी रूपी गाड़ी के दो पईये होते हैं एक पईया यदि तूट जाता है तो दूसरा लड़ खड़ा जाता है तो चलने लाइक नहीं रहता है इसलिए है स्वामी यह भोले नाथ आपसे निवेदन करूं कहते हैं कि अंतिम समय परव्यक्ती जिसके जिसमें लगता है जिसमें मन होता है अगला जनम वहीपारफ्थ चाहे मुझे एक नहीं हज्जारों जनम लेने पड़े'T यही अगले जनम में भी आप जही पती के रूप में स्विकार करना है यही मेरी प्रार्थना और यही मेरी विंती है तो सती रोरो करके और अपना प्राणान्त करने को जा रहे लेकिन पिता को भी बहुत बुरा को गह दिया है और भगवान संकर के चरणों में ध्यान लगा लिया है और प्रयार्थना कर रही है कि आरे मेरे भोले श्वामी आरे मेरे भोले स्वामी सुनियों सती की पुकार आरे मेरे भोले स्वामी सुनियों सती की पुकार आरे मेरे भोले स्वामी सुनियों सती की पुकार जनम चाहे लाखों लेलू, दासी बनो हर बार जनम चाहे लाखों लेलू, दासी बनो हर बार अरे मेरे भोले स्वामी, नियो सती कीर पुकार अरे मेरे भोले स्वामी, सुनियो सती कीर पुकार आप बीना पुकार प्रभु याज्य नहीं है, आप बीना प्रभु याज्य नहीं है, तिता के दिल में भाव नहीं है, प्रभु मैं कैसे धारू, ओ प्रभु मैं कैसे धारू, धीरे जै की ये दोर अरे मेरे भोले स्वामी, सुनियो सती कीर पुकार आप बीना पुकार अरे इस पापिन की अरजी सुनना, जनम जनम चर्णों में रखना, इस पापिन की अरजी सुनना, जनम जनम चर्णों में रखना, प्रभु ये विनती मोरी, अरजी लगाओं पारंबार, अरे मेरे भोले स्वामी, सुनियो सती कीर पुकार मुली भुलीनाथ की जैहूं अब ब्रेमियाओ, सतीन भगवान सिफ्टे चर्णों में प्रभु, मुझे एक नहीं, हजार नहीं, यदि लाख जनम भी लेने पड़े, तो मैं लूँगे लेकिन प्रभु मुझे की वल, आप ही स्वामी की रुप में मुझे, आप प्राप्तो, यही मेरी विंती है भुलिनाथ, ए ब्रभु, अब मैं विदा ले रही हूँ, इस जनम में अब आपका और मेरा साथ के वल, आज तक काई था, अब ब्रभु, की व्रक्षि कहे, सुनो पात से, सुनो पात मेरी बात, यहां जग की कचुरीत है, एक आवत एक जाथ, पता तूटा डाल से, ले गई पवन खुड़ा, अब के विछुड़ें कभ मिले, कंधूर पड़ेंगे जाथ, अब के विछुड़ें कभ मिले, कंधूर पड़ेंगे, आज सती ने भगवान से निवेदन कर दिया है, आज पेड से पत्ता जैसे तूट रहा है, उस डाल पर तो वापिस जाब करके, उस इस्तिती में तो नहीं, यह भूले ना था, आपका और मेरा साथ, इस जनम का तो यहां तक कई था, इस दाजी को स्विखार कर लिना, कि कोवन दूरन कर सके, विधी के उल्टे अंक, उद्धि पिता तूचंड को धोयन सक्यो कलम, जिसके भागे में जो लिखा हुआ है, उसको कोई मिठने वाला नहीं है, चंद्रमा की उत्पत्ति समुद्र से हुई है, समुद्र में अथा पानी है, लेकिन फिर भी चंद्रमा का कलंक को वह नहीं दो सका, एश्वमी, अब विधा, और इतना के करके उत्तर की तरफ मुँख कर लिया है, और प्रेमियो यग्यमंडब से बहार आ करके, और सती ने अपने सरीर में ही योग अगनी प्रगट कर लिया है, और योग अगनी से देखते देखते सरीर को जला लिया है, अहां कार मच गया, अब तो सब पूरे नक्राइब कर लिया है, अब तो सब्सक्राइब कर लिया है, अब तो सब्सक्राइब कर लिया है, भगने लगा और प्रेमियो जैसे ही दक्ष को जाकर के पकाड़ा गर्दन तोड़कर के पकड़ करके और उसकी गर्दन तोड़कर के यग मंड़क में, हवन कुंड में डाल दी है, अब तो यग विध्वन्स हो गया और अग्या, भगवान भुलिनात के अग्या गंसार कार्य करके वीरुभद्र पहुचा है एलास को, अब प्रेमियो यग विध्वन्स हो गया, देवता छुप छुप करके निकल गए और प्रेमियो सभी ब्रह्मन लोग सब अपने अपने घ्रो के समय वीता, लेकिन सभी चर्चा करने लगे भईयाओं यग्य तो शंपून हो और प्रेमियो यग्य शंपून के लिए सभी देवी देवता भगवान संकर के पास में जाने के लिए ब्रह्माजी से निविधन किया, ब्रमा जी ले करके चले है भोले नाथ के पास कि भायाओ भोले नाथ के पास ही चलो, अर्जाकर के निविदन किया है, भोले नाथ से अर्जाकर की प्रार्तना करी कहां चिपे हो भोले बाबा अर मेरे घर कब आवोगे और कहां बजेगा दमरू तेरा धोणी कहां रमाओगे ऐन को घुझे गुफास जी है अमर्नात की जहां विस्तरा में तुमारा है भुलिनाथ का इस्थान है अमरनाथ की गुफा ये भुलिनाथ और आपको पधार ना है गोराक के रूप में किस प्रकार से प्राप्त करना है पुने सारा निविदन कर दिया है मन के फूलि प्रेम का धागा भाव से हार बनाया है रूपासू का भोजन लाये उसका भोग लगाना है और जी मेरी सुनले भोलें दर्शन देने आना है अर गुफास तो शी है अमरनाथ की गुफ हुलें लर्शन देना है निविदन कर दिया है और प्यार्डियोग भगवानसंकर प्रशन हुगए ऐसे आशू तो से आशू करते शिग्र को तोस करते हैं फ्रशन है तो इसज प्रसंदा हो जाएं कि गोड़ी हो जाएं और सिग्र प्रसंद में आज बोलो के बाफंदी कैसे आना हुआ भोले ना था आपको तो शब पता है दक्ष का ये कि हां दक्ष जैसे ना समझों कि मुझे ज़्यादा याद तो नहीं है लेकिन हाँ उसने थोड़ा सा प्राद किया था थोड़ी सी शजा दे दी लेकिन प्रभु यग्य तो अधूरा है ना उसी यग्य को शंपुन करवा है उनकी वैकल पिक्विवस्ता करो जिसका हाथ लगा दो कि लेकिन वो द प्रम्मा जी भी पहुचे और दक्ष लेकिन आज दक्ष को बेटी का समय तो वापिस वो तो आ नहीं सकता गया हुआ जी वो तो वापिस कैसे आए आज बेटी की जिंता सताने लगी है रोने लगा पिता और सुक्देव जी कहते राजन परिक्षित वही सती क्योंकि भगव पार्वति की रूप में जनम लेकर के और प्रेमियों हिमाचला और मेना के आपर बड़ी हुई नारजी ने उन्हें भ्रमित करना चाहा लेकिन नारजी ने अवगत भी करा दिया कि यदि तुम भगवान संकर की पूजा करो तो तुम्हें भगवान स्यूप्राप्त हो सकते है और इसी माध्यम से पार्वति जो हो बन में जाकर के अधिया कर दिया समय आने पर कठोर तपश्या करी है और पे प्राप्त करना चाहती हों शंकर जी तो कुरूप है ना पहनने का होस ना खाने का ना बैठने का ना रहने का तुम विश्णु भगवान से विया कि नहीं कर लेती हो चुन्दर भी है सती ने का पार्वती ने कहा मैंने जिनके लिए तपश्य करी है जो मेरे हिर्द में बसे हुई हैं मैं तो उनको यह प्राप्त करना चाहती हूं आप मुझे विचलित मत करिए आप अपना काम करो सब तरी सी परिक्षन करके और चली गई है जान गए और भगवान भोलेनात से जाकर कि निवेदन कर दिया उधर प्रेमियों वह उनके इश्व के भगवान स्री राम जिनकी वह द्रॉलत से सती को स्राप लगा वहीं स्री राम का इस्मंद किया है सती ने भी किया था पूरों में और भगवान भोलेनात ने भी ध्यान किया है और भगवान सिव के हिर्दे में भगवान स्री राम आ गए और राम आकर के प्रिना करी कि जाओ तुम अब सती ही पारवती के रूप में ये भोलेनात मेरा तो यही निवेदन है कि आप पारवती क के साथ में भिभाव करो और भगवान अपने इश्ट के कहने पर भगवान ने कहा कि गुरु पिता और माता की आज्ञा तो बैसी शिरोधारिया है इसलिए रिष्ट की आज्या है और प्रेमियों भगवान सिव और पार्वति के विभाव की तैयारियां प्रारंथ हो गई है आईए हम भी बर्गवान सीव के विभाव के लिए कुछ घराती और कुछ भरात क्यों को पल जी तो भगवान संकर की अब बरात आ रही है कहा के लिए राजा हिमा चलके यहाँ पर और बरात चल दी अब बरात में भगवान भूले संकर्चाल्या परणबा कर भूतन कोशंग ऐसी भंग चड़ाई भूला सब्सक्राइब हो गए तंग दंग जेहो थो एसा रस्ता बना लो विच मेंरे आयो परण बान ते रघिलो जोगी आयो अन्यृ सब्सक्राइब हो जन तो चेंडीरे का उल परण है तो रातार चान तो चन्डीरे का पड़क है रंगीलो जोगी आयोच परण बाने आयोच परण बाने यह तो रातारी चान तो दड़ीरे का परण बाने रंगीलो जोगी आयोच परण बाने आयोच परण बाने कड़ड़ाई थी खैजान बराती बापाया लाया गोदी गोड़ा हाती सल्ला लोडीली आ हात में बाने तो रगड़बाने यह तो रातारी जान तो जहीरे का परण बाने जहीरे का परण बाने अरे जोगी हात में लिया जे कमरू निया जे जोगी हात में लिया जोगी हात में लिया जिनिस्क! जानको स्ड़ि देखा गड़ पर आदा, दिदू जो कि आयोजे परन कारे परने बाने, पोरां अरी जानको स्ड़ि देखा, गड़ पर आदा ी Calm दिदू जो कि आयोजे परन कारे कर दो कर दो कर दो अरे पुदो पुदो पीद लटक रही डाली ये कैपीद बरस की लाली ए मातर का लोग लुगाया सालेडा का लोग लुगाया लग्या बाता तो करबान है पोरा थारी जान तो जनिरे का खड़ प्रन दिलोगों मी आयो परण बान स्थरेज से उनिर खड़ प्रन दिलोगन के लिए स्थरू में डिक रिए भागों मी आयो तो जदे बाता हम करों झालं स्कु откती जान देदा के थाइँ लगषए classes एकर खड़े झालं से टॉबfrage अरे काई तारा बाबुल के मन भायो सन्ने जोगीनों परनायो वार्बती मईया तो लग रई कदबात तो घज़बात ये ठोरा ठारी जान तो चड़ी रेखा खणपत जागीलों जोगी आयो चलड़्दी बाने गोरा ठारी जान तो चड़ी रेखा खणपत रंगीलो जोगी आयोचे परने बाने रंगीलो जोगी आयोचे परने बुले भुले नात की आशुतोष भगवान की जै जै श्री राने सभी फक्त अपनी अपनी जगे यथा इस्तान बैठ जाएंगे और भगवान शंकर और पार्वत्ती को उचित इस्तान दे रखा है कुर्शिपे शास्त्री जी यहां भी राजित करेंगे और यद्वान दिपाराम जी लक्ष्वन जी कंचन जी सह पत्नी जहां कई भी हो यहां कर सकता है लेकिन भगदर नहीं मचानिये धीरे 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 संक्ती तरीके से बैठ जाएंगे अपने इस्तान पर जाएंगे यह थोड़ा कैमरे से पीछे अट जाईए क्योंकि यह लाइव चल रहा है कारिक्राम यहां का जो अनुश्चान है सिर्वत भाग्वत जान यह है वह लाइव चल रहा है इसे आपसे ज्यादा कहीं जगह पेठे हुए देख रहे हैं हजारों कुसेनिया में इसलिए थोड़ा इस कैमरे का भी जहां रखेंगे बारवान ना कहना पड़ें कि मुली भुलीनाथ की अप्रेमियो भगवान सिव और पार्वति का संदर विभाव संस्कार बाराथ भगवान भुलीनाथ की भगवान भुलीनाथ का विभाव संस्कार की रिपी आप बर्मला का जे हो जे हो जे हो देखो सिम्भोले भंडारी नाडिया पे है सवारी दूला अर बन गयो रेत पुरारी जान जा रही ओ बन गयो रेत पुरारी जान जा रही तूला बन गयो रेत पुरारी जान जा रही ओ जान जा रही रोड़ बाबा की जान जा रही जाने जा रही रोले की जाने जा रही आरे हारे जान जा रही बुड़ा बाबा की परात जा रही देखो थी भुड़ा भंडारी नाडिया पे है सावारी दुला बादयुरित पुरारी जान जा रही झाल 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 तेरे हम तो नहीं चालेगा तेरे साथ हाँ जे बाबा नहीं चालेगा तेरे साथ अरे तेरी कोण करे गोशादी तो सुठे की डरे की लाडी तेरी कोण करे गोशादी तेरे संग न बैल न गादी तो कुठे की बरे की लाडी तान जादए तो कुठे की डरे की लाडी तान जादए तेको फिम भोडा भंतारी नाडी या पे अश्रेवारी दूना बन दयो रे प्रिपुरारी दाल जा रही दूना बन दयो रे प्रिपुरारी दाल जा रही कर दो, अनल जा रही दूत कोई बराती लगडा लूला, कोई बराती है खोटा जान पहुंच गई सी बोला के लग रहे भागन के ढोटा सब पराती मस्त हो रहे पिर की भागन के लोटा अरे रे दूला दूला देखने आये लगर मीमासी थोटा मोड़ा मैंना कह रही है राधा से कोई पीदन का पड़ गया ठोटा अरे जाजो या तो बनायो सफेरा या तो नहीं दे उंगी फेरा या तो बनायो सफेरा या तो नहीं दे उंगी फेरा देखिलूगी कुवा जेरा जान जा रही अरे हाँ जान जा रही बोलेगी जान जा रही ओ जान जा रही बोले बाबा की पराती जा रही बेगो सिल्टो की कुणारी नाटिया पे है सवारी दोला बन गयो दे पराती जान जा रही ओ दोला बन गयो दे पराती जान जा रही दोला बन जान जा रही हर साथ बरस को तू लो एक दोन्यों आख बैठ रही है साथ बरस को तू लो एक दोन्यों आख बैठ रही है लंब लंब लेवे सास नाण यक डगमग डगमग हिन रही है लंब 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 लेवे सास नाण यक डगमग डगमग हो रही है आद मरे जन काल मरे परशू की कोई खबर नही है अर्हे गोरा तेरे क्या जच रही है क्या जच रही है तेरे हादम में दी लग रही है क्या जच रही है तेरे मां दी लग रही है क्या जच रही है तेरे मां दी लग रही है अर्हे गोरा तेरे ना क्या जच रही है हे गोरा तेरे लग रही है हो हे गोरा तेरे जच रही है अर्वेर बणजा, बणजा सुन्दर नवल की सोर। आखन की नीद बढगय पाम देवसों की जान जाहा जाही। भुले भुले ना थे की जैर हो। अब सभी अपने स्थान पर वेड़ जाएं। ज्यान दें। भगवान सिव का पावन चरित्र आप सभी ने सुना। कल की कताई वड़ी रोचक, बावन भगवान का प्रागट्य कल, मिरसिंग भगवान का भी पावन चरित्र आप सुनेंगे। मनु और सत्रुपा के यहां, उत्तानपाद के यहां, ध्रूजी महराज का जनम, ध्रूजी महराज की पावन कता सुनेंगे, शमुद्र मंथन की कता सुनेंगे, और सायंकालिन की वेला में बावन भगवान का प्रागट्य होगा, कश्यप और अधीधी के यहां पर काफी चरित्र भगवान का आप सुंदर्वन करेंगे आज की कथा का अब यहीं प्रवानिको विराम और जैस्री राधे जैस्री शाम जैस्री शाम यजमान विपाराम जी और सभी भाई अपनी धर्म पतिन इसाइट आगे आजाएं आरती होगी और भोग लगा दिया सभी अपने अपने इस्तान पर बैठ जाएं अभी आरती होगी उसके बाद में आरती के बाद आप सभी को प्रशाद ले करके जाना है ऐसे नहीं जाना है आरती के लिए यह अजवान आगे आए सभी अपने स्थान पर खड़े हो जाएं भगवान की पावना आरती होगी सभी खड़े हो जाएं जो आगे हैं वो भी जो पीछे हैं वो भी आगे आजाएं आजाओ बोले नहीं और पारवती जी सिद्धी लगा दो भी आजाएं आगो पल जी भगवान भोले नात की आरती नहीं लिएंगे जैसे लिएंगे आजाएं आजाएं जाएं वोՂ कहरा है विराज दिया करो बावान को चारों को आने में बहुत परिशानी होती है सुबह से यहीं बेढ़ जाए करो आप आगे लेडिजों के साथ यहीं बेढ़ जाए कि बालक और फृत यह की है कि जैसे चुटी बालक ऐसे ही बुड़ है और फृत्य वीजों के साथ हो आप इंगत मैं आप यहीं हो अम मगनेद ही बता अधूल्य वादा फृत्यों इंद्ट मार्द साथियो यूदृ यूदृ यूद्ध एवदा इंद्ध अ कर्दूम् पुर्गोरं करुणाबतारं संसार सारं भुजगेव्रहारं सरावसंतं मृदहार बन्दे भवंभवानी सहितं नमामि ओम जय सिव ओमकारा भुले हर सिव ओमकारा रम्मा विश्व सदा सिव बुले नात सदा सिव अर्दागी दारा हर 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 महादेश दो भुज चार चतुर भुज तस भुज के सोही दुले दस भुज ते शोही थी नो रूपनी रखता भुज जी के रूपनी रखता रिभु बने जन मोई अर्यों हर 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 महादेश अर्थ माला बन माला रूंड माला धारी भुले दूने माला धारी ते पुरारी र मुरारी बभुले भुले नाख मुरारी र मुरारी अर्यों हर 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 महादेश सेतां परकी कांपर बागां पर अंगे उजी बागां पर अंगे शान कादिक ब्रमादिक तिर्वादिक असन कादिक फूतादिक संगे हर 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 महादेश एकानन चतुरानन पंचानन राजी बुरे बल्चानन राजी अर्यों हर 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 महादेश मन के बाध का महाद डले चाक्रती जूल घरता जग करता जग हरता सुख करता दुख हरता जग बालन करता हर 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 पहर महादे प्रम्मारीश सदाशिव जानत अभी बेका खुले गानत अभी बेका पहर आचर के महादे उम आचर के महादे ली दिल नौए का उम हर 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 महादे आची नेविश्वे नात की राजे नंदो ब्रम्म्मारीश फुले नंत अभी ब्रम्मशादी इतनी तुद्य बोगे लगावेश पुल्चित अभर रश तरकावे वहिश्वा आची भादे ली ओ हर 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 महते प्रिगुण स्वामेश्वे जिक्यारती जो कोई नंदावेश साविशें सही बिगावे कहत सिवान अन्दस्पावी रकत हरे हर सावी बढवां सिट भलगावे उम हर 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 महादे उन्दे दिवे घुन कारा उन्दे हर घ्यों कारा अन्दस्पावी सुसराशी बुल बुल नातर महाशिव अर घ्यों हर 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 महादे आरपी कीजी हर महादे दुस्का लगादे कारावे जाजी बलजी की अबर खावे लोग लोशी रड़े निकतन जावे अंजरी पूत्र महाद ताई संकर के म्रभु सदा सहाई दिवी राग तुदाग पठाए लंका जार सिहास दिलार लंका तो पूत का मोज सिखाई जाते पवन सुते भारे मेराए लंका जार अधुर संखारे सिया राह में दिटे काज सभारे लंका बुर्जिते पड़ें दकारे आर सचीन दकार उबारे सैथे पतारे तोरी जब पारे अगी रावन की भुजा उठारे पाई भुजा अशुरे दल मारे दाहिल भुजा शास्त जन जारे सुनर मुनी जन आरती उतारे जे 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 हंको बारे उचारे कंचन थाविक पुरे बुंदो शाई आरती घरत अजन दरा बारे जोहनो मांजी की आरती कावे असिवे तुन नदा नदा बारे लंका दित वनुंद की एर गुणाई उन जिना से सभी प्यारती गारे आरती आरती खीड्या बार्ण प्यूण दरत अजन दर्ण की शेदा इना सुन्द मय दरती चैन दर्क झां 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 झां